आज से हम लोग भगवत गीता के सोलहवें अध्याय को शुरू कर रहे हैं। तो पहला, दूसरा, तीसरा श्लोक है तो उसकी व्याख्या दो तीन दिन चलेगी। काफ़ी लंबी टीका है। तो आज हम लोग प्रयास करेंगे कि जो baldev vidya bushan ji की टीका है वह है और श्लोक का अर्थ समझेंगे और फिर प्रभुपाद जी की टीका हम कल से लेंगे। कोई भक्त बोल सकते हैं संस्कृत तो मेरे पीछे बोलिए। श्री भगवान वाचा।
श्रीभगवानुवाच।
अभयं सत्व संशुद्धि
अभयं सत्त्वसंशुद्धि।
ज्ञान योग व्यवस्थितिः।
ज्ञानयोगव्यवस्थितिः।
दानं दमश्च यज्ञश्च।
दानं दमश्च यज्ञश्च।
स्वाध्यायस्तप आर्जवम्।
स्वाध्यायस्तप आर्जवम्।
अहिंसा सत्यं क्रोध।
अहिंसा सत्यं क्रोधः।
त्यागः शान्तिरपैशुनम्।
त्यागः शान्तिरपैशुनम्।
दया भूतेषु लोलुप्त्वम्।
दया भूतेष्वलोलुप्त्वम्।
मार्दवं ह्रीरचापलम्।
मार्दवं ह्रीरचापलम्।
तेजः क्षमा धृति तेज तेजः क्षमा धृतिः शौचम्।
तेजः क्षमा धृतिः शौचम्।
अद्रोहो नातिमानित।
द्रोहो नातिमानिता।
भवन्ति संपदं दैवे।
भवन्ति सम्पदं दैवी।
अभिजातस्य भारत।
अभिजातस्य भारत।
अब मैं इसकी आवृत्ति नहीं करा रहा हूँ, हमारे पास थोड़ा समय कम है। देखिए, ये श्लोक है या इस अध्याय का लिंक क्या है समझना होगा। पिछले अध्याय की शुरुआत में हमने पंद्रहवें अध्याय में अश्वत्थ वृक्ष के बारे में सुना था, जो संसार रूपी वृक्ष है। और आपको याद है कि उसकी शाखाएँ क्या थे? हमारे शरीर। और इसकी सेकेंडरी जड़ें क्या थी? याद आ रहा है? सेकेंडरी जड़ें थी वासनाएँ। जो हम इस जगत में कार्य करते हैं उसके अनुसार हमारे राग और द्वेष रूपी वासना होती है। कुछ कार्य करने अच्छे लगते हैं, कुछ कार्य करने अच्छे नहीं लगते। तो लिंक ये है कि इन अनादिकाल से ग्रसित वासनाओं के कारण दो ही प्रकार के लोग होते हैं, आसुरी राक्षसी विचार वाले और यानी आसुरी विचार वाले और दैवी विचार वाले। दैवी विचार वालों के जो गुण हैं वो उपादेय हैं, उपादेय मतलब बहुत अच्छे हैं, और आसुरी गुण जो है वो बहुत हेय हैं, मतलब बहुत खराब हैं। हिंदी समझ में आ रही है? तो तीन श्लोकों में दैवी गुणों का वर्णन होगा, उसके बाद भगवान काफी समय तक आसुरी गुणों का वर्णन करेंगे। और आप प्रश्न कर सकोगे, आप कर भी सकते हैं कि आसुरी गुणों का वर्णन करने की क्या आवश्यकता है। उनके दोष को देखकर उनके प्रति हमारे हृदय में हे बुद्धि हो जाएगी। हे हे बुद्धि समझ रहे हैं, ये बिल्कुल अच्छा नहीं है, ये मुझे नहीं चाहिए। अगर अपने हृदय में हम उन बुरी बातों को देख भी रहे हैं, क्योंकि कलयुग में आसुरी प्रवृत्ति और दैवी प्रवृत्ति एक ही व्यक्ति के हृदय में रहती है। ये तो सभी समझ रहे हैं, हमारे हृदय में बुरी इच्छाएँ भी हैं, अच्छी इच्छाएँ भी हैं। तो हम लोग फिर भक्ति करने के लिए प्रेरित होंगे ताकि दैवीय गुण हमारे अंदर में बढ़े।
अच्छा अब आप इस तीन तीन श्लोकों में चार वर्ण चार वर्ण कौन से हैं भाइयों? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। और चार आश्रम क्या है? ब्रह्मचारी, गृहस्थ गृहस्थ और गृहस्थ। कलयुग में तो गृहस्थ ही है, वानप्रस्थ संन्यास तो है नहीं। तो <laughs> नहीं, लोग जाना नहीं चाहते ना। तो खैर, ब्रह्मचारी गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। तो इन गुणों को हम अभी अर्थ नहीं बताएँगे, अर्थ टीका में लिखा हुआ है। मैं खाली बताऊँगा कि ये कौन कौन से गुण कौन कौन से आश्रम के हैं और कौन कौन से वर्ण के हैं। तो श्लोक को देखिए। अभयम सत्व संशुद्धि दिख रहा है। सॉरी, अभयम संत संशुद्धि ज्ञान योग व्यवस्थिति। पहली लाइन में लिखा है, तीन गुण है, अभयम। सत्व मतलब चित्त की शुद्धि, सम्यक शुद्धि और ज्ञान योग में अच्छी तरह व्यवस्थिति, ज्ञान योग को जानना। ये तीन गुण जो हैं, ये संन्यासी के गुण हैं। क्लियर? दान और दम और यज्ञ, दिख रहा है सेकंड लाइन में? ये गृहस्थ के गुण हैं। स्वाध्याय ब्रह्मचारी के गुण हैं। कितने लोग ब्रह्मचारी यहाँ पे हैं? ठीक है तो आप लोगों का कौन सा गुण है भाइयों? पार्थ कृष्ण प्रभु, कौन सा गुण है ब्रह्मचारियों का? परशुराम, कौन सा गुण है ब्रह्मचारी का? स्वाध्याय। कौन सा गुण है समुद्र? क्यों भैया, कौन सा गुण है? आप बताओ सचिन महाराज। स्वाध्याय का मतलब क्या होता है? स्वाहा, खाओ, ये होता है स्वाध्याय का मतलब। स्वाध्याय मतलब वैदिक शास्त्रों को पढ़ना। क्या ज़रूरत है पढ़ने की? इसको छोड़ूँगा नहीं, ब्रह्मचारी सामने है। क्योंकि इसके द्वारा दिव्य ज्ञान हम कल्टीवेट करते हैं, इसे पूरा आधार है पूरे सारे, चाहे व्यक्ति आगे गृहस्थ में जाए, चाहे वानप्रस्थ में, कहीं पे भी, जो दिव्य ज्ञान हम ब्रह्मचारी आश्रम में ग्रहण करते हैं, वही हमारे आगे के जीवन के लिए मतलब आधार बनता है। इसलिए आप लोग सोचते हो मैं इतना पीछे क्यों लगता हूँ, क्लास में आओ, क्लास में आओ, सात बजे क्लास में कम से कम आठ बजे तक आओ। क्यों बोलता हूँ? अब आप मुझसे मत झगड़ा कीजिए, जाकर के भगवान से अपने पिताजी से झगड़ा कीजिए। पिताजी बोल रहे हैं ब्रह्मचारी मतलब स्वाध्याय, कर्मचारी नहीं है। कर्मचारी हैं क्या आप लोग? कितने कर्मचारी यहाँ पे? एक भी कर्मचारी नहीं है। तो ब्रह्मचारी हैं, यानी आप ठीक है, आप <laughs> बाहर कर्मचारी हैं, लेकिन वैसे बोल रहे हैं जो उनको छोड़ देते हैं। <coughs> तो आपको अच्छा लगे या न लगे, लेकिन ब्रह्मचारी जीवन में शास्त्र अध्ययन बहुत ज़रूरी है। इसको आप बाईपास नहीं कर सकते, नहीं तो आप भगवान की अवज्ञा कर रहे हैं। जैसे अगर गृहस्थ होकर के दान नहीं करे, इंद्रिय संयम नहीं करे, कोई यज्ञ नहीं करे, तो भगवान की अवज्ञा कर रहे हैं। समझ रहे हैं मेरी बात? बहुत गंभीर है। इसलिए स्वाध्याय पढ़ना, शास्त्र पढ़ना, समझना बहुत ज़रूरी है। तब किसका है? वानप्रस्थों का। आ, उसके बाद से आर्जवम इत्यादि से ब्राह्मणों के गुण हो रहे हैं।
ठीक? आर्जवम, अहिंसा, सत्यम, क्रोध, त्याग, शांतिर, अपैशुनम, दया, अलोलुप्त्वम, मार्दवम, ह्रीर। कितने हो गए हम? गिने मैंने? दस, बारह, ग्यारह गिन रहा हूँ, बारह होने चाहिए। और अचापलम, बारह। ये है ब्राह्मण के गुण, ठीक है? और तेज, क्षमा, धृति, ये है क्षत्रिय के गुण। शौचम, अद्रोह, ये है वैश्य के गुण। और ना अति मान्यता, ये है शूद्र के गुण। ये भी आप टीका पढ़ेंगे तो स्पष्ट हो जाएगा। भवंती संपदम दैवम अभिजातस्य भारत। तो अब ये जो व्यक्ति जन्म जन्मांतर एक विशेष प्रकार के गुणों का संग कर रहा है, उसके उसके अनुसार उसके हृदय में ये सारे गुण अपने आप आने लगते हैं। अब सूक्ष्म बात यह है कि जो व्यक्ति मान लो शूद्र है और स्वाध्याय नहीं कर पा रहा, कुछ नहीं कर पा रहा है, लेकिन न अति मान्यता का मतलब है कि अपने बहुत सम्मान की इच्छा न रखे और ऊपर के वर्ण, वर्ण आश्रमों को, वर्ण को वह सम्मान देता है, तो यह उसका दिव्य गुण है और यह उसको मुक्ति के लिए आगे बढ़ाएगा। मेरी बात समझ रहे हैं? ऐसे ही जो वैश्य के गुण हैं वह उसको क्षत्रिय गुण पालन करने की ज़रूरत नहीं है। जो उसके गुण है अगर उसका वो अनुशीलन कर रहा है तो यह उसके मुक्ति के कारण होंगे। ऐसे ही ब्राह्मण का और ऐसे ही क्षत्रिय का। इसीलिए भगवान अर्जुन की बात का अनुमोदन नहीं किए थे तो कि मैं युद्ध छोड़ के चला जाऊँ, संन्यास ले लूँ। क्या ये क्षत्रिय का कर्तव्य है? नहीं है। समझ रहे हैं? इस अपने कर्तव्य में स्थित रहते हुए भगवान की सेवा करता है तो व्यक्ति दिव्य स्तर पर रहता है। ये बहुत अच्छा है। लेकिन आप ये मुझसे मत कहिएगा कि प्रभु जी जब स्वाध्याय की बात है प्रभु जी मैं तो शूद्र हूँ, ये नहीं चलेगा। आप ब्रह्मचारी आश्रम में हैं, होता यह है कि हम तप नहीं करना चाहते। प्रभु जी मैं तो मूर्ख हूं, मैं तो शास्त्र पढ़ ही नहीं सकता, ऐसा नहीं होता है। भगवान का नाम जब कर रहे हैं, भक्त हैं, तो प्रभुपाद जी स्पेशली मंदिर मतलब ब्राह्मणिकल लोगों को रखा है। समझ रहे हैं मेरी बात? तो प्रयास करना चाहिए। अब अगर नहीं प्रयास करेंगे तो फिर फिर ऐसे फिर कुछ ना कुछ तो पढ़ रहे हैं, कुछ ना कुछ तो चर्चा हो रही है, तो, तो थोड़ा माथा जरूर मारना चाहिए। ठीक है? स्वाध्याय नहीं, देखिए हम सबकी बात शास्त्र सब लोग पढ़ते हैं, लेकिन स्पेसिफिकली ब्रह्मचारी मतलब स्वाध्याय रखा गया है। क्यों? क्योंकि ब्रह्मचारी जीवन में ही व्यक्ति ट्रेनिंग स्वीकार कर रहा है, शिक्षा स्वीकार कर रहा है, ताकि आगे जाके कुछ भी रहे, चाहे वो गृहस्थ हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो उसको कैसे वो धर्म के अनुसार चल सकेगा, तो वो सीख पाएगा। उसे पता ही नहीं शास्त्र में है क्या, तो कैसे जीवन जिएगा बताइए। तो सभी के लिए यहाँ पे ये बात रखी गई, सभी के नहीं, स्पेशली स्वाध्याय जो है वह ब्रह्मचारी के लिए, मतलब उसके लिए कोई ऑप्शन नहीं, उसे करना ही है, उसे करना ही है। और इसके द्वारा, क्योंकि मानव जीवन हमारी शुद्धि करने के लिए, हम शुद्ध, हम शुद्ध हुए, तो इसलिए उसको हम नेग्लेक्ट नहीं कर सकते कि हमारा मूड आएगा तो पढ़ेंगे, तो मूड आएगा तो नहीं पढ़ेंगे।
अब देखो, स्वीकार करो ना करो, भगवान की बात है, पिताजी बोल रहे हैं तो सुनना चाहिए ना बच्चे को। और एक बात है, शुरुआत में भले आपको लगे कि यार क्या बोल रहे हैं, क्यों पढ़ना है, लेकिन एक बार आप नियमित रूप से पढ़ने लग जाएं तो बहुत रुचि लगती है। भगवत गीता में, भागवत में बहुत अच्छा लगता है पढ़ने के लिए, अभ्यास करना चाहिए। और इसीलिए मैं क्लास नियमित रूप से करता हूं कि भाई कोई ना भी करे तो कम से कम एक घंटा अगर सुने तो कम से कम। भगवान ने कहा, हे भरत पुत्र, मैं इसको पढ़ रहा हूं केवल। निर्भयता, आत्मशुद्धि, आध्यात्मिक ज्ञान का अनुशीलन, दान, आत्मसंयम, यज्ञपरायणता, वेदाध्ययन, तपस्या, सरलता, अहिंसा, सत्यता, क्रोध विहीनता, त्याग, शांति, छिद्रान्वेषण में अरुचि, समस्त जीवों पर करुणा, लोभ विहीनता, भद्रता, लज्जा, संकल्प, तेज, क्षमा, धैर्य, पवित्रता, ईर्ष्या तथा सम्मान की अभिलाषा से मुक्ति, ये सारे दिव्य गुण हैं जो दैवी प्रकृति से संपन्न देवतुल्य पुरुषों में पाए जाते हैं। हम टीका पढ़ेंगे तो एक एक चीज को समझने का प्रयास करेंगे। गीता भूषण टीका। सोलहवें अध्याय में भगवान श्री कृष्ण दैवी तथा आसुरी संपद का वर्णन करते हैं और यह सिखाते हैं कि दैवी संपद उपादेय है और आसुरी संपद हेय है। उपादेय का मतलब क्या बताया था? अच्छा है, इसको स्वीकार करना चाहिए। हेय का क्या अर्थ बताया था? खराब है, इसको हमें अस्वीकार करना चाहिए। जैसे कि आप देखेंगे ध्रुव महाराज के प्रसंग में अधर्म के वंशज का वर्णन है। अधर्म के क्या बच्चे पैसे बच्चे पैदा हुए उसका वर्णन है। और उसके बाद कहते हैं मैत्री मुनि कि जो उसको तीन बार सुनता है <coughs> उसके सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। अधर्म का सुन रहे हैं लेकिन व्यक्ति सम... क्यों पाप नष्ट होता है? ये खराब चीज है, इसको हम इसमें प्रविष्ट नहीं होंगे। ठीक है। <coughs> यह वर्णन करके कि अश्वत्थ वृक्ष की जड़ें किस प्रकार फैली हुई हैं, भगवान कृष्ण ने पंद्रहवें अध्याय में समझाया कि पहले किए गए कर्मों के अनुसार जो पुण्य या पाप के संस्कार होते हैं वे ही इस संस्कार संसार के उपजड़े हैं। याद आ रहा है ये बात? अश्वत्थ पेड़ था, उसकी जड़ कहाँ थी? ऊपर। कहाँ ऊपर मतलब? ऊपर मतलब ऊपर वाले रूम में, त्रिभुवन प्रभु के रूम में। कहाँ है जड़? सत्यलोक। सत्यलोक में कौन है इसके जड़? ब्रह्मा जी। और उसके बाद उस शाखाएं कहाँ थी? सारे लोकों में फैले हुए शरीर। और उसमें फिर जड़ें क्या थी? वासनाएं। और वासनाएं कैसे निर्मित होती हैं? कर्मों के अनुसार। अपने मन से कर्म कर रहा है, राग द्वेष हो रहा है, ये बात आपको याद होगी। तो वही बात बोल रहे हैं कि उन संस्कारों की वजह से लोगों के अंदर दैवीय या आसुरी प्रवृत्तियां आती। <coughs> नौवें अध्याय में भगवान ने कहा था कि जीव या तो देवता, असुर या राक्षस स्वभाव वाला होता है, सतगुणी, रजगुणी या तमोगुणी। नौवें अध्याय में क्या बोल रहे थे भगवान की, यहाँ पे श्लोक जो कोट किया गया है वो ये है, वो मोघशा मोघ कर्माणो मोघ ज्ञान विचेतसा राक्षसीम आसुरीम चैव प्रकृति मोहिनीम श्रिता। कि जो लोग भगवान को इससे पहले वाले श्लोक में क्या था? अवजानांति माम मूढ़ा मानुष्यम तनुमाश्रितम परम भावम अजानंतो मम भूतम महेश्वरम। कल किसी ने मुझसे पूछा कि ये आप जो लोग कृष्ण को नहीं मानते हैं, उनको क्यों आप उसे खराब बोल रहे हैं? तो मैंने कहा, मैं नहीं बोल रहा हूँ, कृष्ण खराब बोल रहे हैं। बोल रहे हैं ना कृष्ण। कहते हैं, एक फलाने फिलोसफर का नाम बोला, इस पे आपका क्या मत है? तो मैंने कहा कि फूल नंबर वन। तो उसको बड़ा आश्चर्य हो गया, लगा कि प्रभु जी तो बड़े मतलब क्या कहते हैं, स्ट्रिक्ट नहीं, एरोगेंट है, इतने बड़े फिलोसफर को आप फूल नंबर वन बोल रहे हो। फिर मैंने बोला, नहीं, मेरे व्यू की कोई वैल्यू नहीं, मैं लिख के दिया, मेरे व्यू की कोई वैल्यू नहीं, ये कृष्ण भगवान का व्यू है। क्या बोल रहे हैं? अवजानंती माम मूढ़ा, जो मुझको नहीं जानते हैं वो क्या है? मूढ़ है, मूर्ख है। और क्योंकि वो सारे मूर्खों को लीड कर रहे हैं तो इसलिए फूल नंबर वन। बाकी लोग नहीं जान रहे, उनके चेहरे नहीं जान रहे हैं, और वो वो नंबर वन फूल है ना। सारे फूलों के फूल मतलब मूर्खों के वो राजा हैं, तो फूल नंबर वन हुए। और ये हमारी बात नहीं है, भगवान कृष्ण की बात है। भगवान कृष्ण कहते हैं नमाम दुष्कृत नो मूढ़ा, फिर वही मूढ़ा बोल देते हैं, जो मेरे शरण में नहीं आ रहा वो मूढ़ है। तो हम खाली बात ये कर रहे थे कि ऐसे लोगों की प्रवृत्ति होती तो आपके मन में प्रश्न आएगा कि ऐसा क्यों है? इतना कुछ पढ़ने के बाद, ध्यान दीजिएगा, ऐसे फिलोसफर वेद भी पढ़ते हैं, वो तथाकथित फिलोसफर ओपनली वेद भी कोट करते हैं, लेकिन ये नहीं समझ पा रहे हैं कि वेद क्यों लिखे गए। <coughs> उसका कारण आप जानते हो कि परंपरा में विज्ञान नहीं स्वीकार करते। ठीक है, तो समझ में आ रहा है इस प्रकार के स्वभाव होते हैं, हम देखते हैं यहाँ पे भी दुनिया में देखते हैं कोई मुर्गा खा रहा है, कोई दूध पी रहा है, सबकी अलग प्रवृत्तियां हैं, क्यों ऐसा हो रहा है? <coughs> यहाँ तक तो कभी-कभी एक ही माँ के दो बच्चे होंगे, दो अलग अलग स्वभाव के होते हैं, और शायद सभी के ऐसा होता होगा, आपके भाई एक ही स्वभाव के थे ना आपके जैसे। दैव स्वभाव में सात्विक मनोभावना और पुण्य संस्कार होते हैं। इस लाइन को बहुत ध्यानपूर्वक सुनिए। दैव स्वभाव में सात्विक मनोभावना और पुण्य संस्कार होते हैं, अच्छे इंप्रेशन होते हैं, जिसके कारण व्यक्ति वेद के नियमों के अनुसार कार्य करता है। इसको मैंने हाईलाइट अंडरलाइन किया हुआ है। और इस कारण से यह गुण मुक्ति के लिए उपयुक्त होते हैं। यही दैवी संपदा है जिसका वर्णन इस अध्याय में हुआ है और जो इस अश्वत्थ वृक्ष का उत्कृष्ट फल है। ये बात समझ में आ रही है? दैवीय गुणों से युक्त व्यक्ति, बहुत ही धीरे बोल रहा हूं ताकि एकदम मन में समझ आए, समा जाए, शास्त्र के अनुसार जीवन जीता है।
क्या गुण है दैवीय गुणों से युक्त व्यक्ति का? शास्त्र अनुसार, शास्त्र के अनुसार जीता है। और शास्त्र क्या करते हैं? उसको धीरे धीरे मदद करते हैं इस जगत से मुक्त होने के लिए। जैसे भगवान को भोग ला के खाना, तो ये भगवान ने भगवत गीता में स्वयं बताया है कि नहीं? पत्रम पुष्पम फलम तोयम, तीन तेरह में बताया यज्ञ शिष्टासिनो संतो, ठीक है। यज्ञार्थात कर्मणो अन्यत्र लोकोयम कर्म बंधना, भगवान बोले अपने कर्म को मुझको समर्पित करो। तो अपने पग पग पे ऐसा व्यक्ति यही सोचेगा कि मुझे शास्त्र अनुसार क्या करना चाहिए। ये बात समझ में आ रही है? और वह शास्त्र पे श्रद्धा क्यों रखेगा? क्योंकि पहले से उसके पिछले जन्म का इस प्रकार का संस्कार है, तो उसको श्रद्धा होती है भगवत गीता में। Does it make sense? आप देखो प्रीचिंग करने जाओ, कुछ लोग स्वीकार कर लेंगे भगवत गीता, एकदम स्वीकार कर लेंगे, ज्यादा चिड़चिड़ नहीं करेंगे। और कुछ लोग ऐसे भी जानते हो जो भगवत गीता को डस्टबिन में फेंकते हैं। हैं ऐसे, मैं उनका नाम भी नहीं बोलना चाहता इस क्लास में, मैंने तो किसी ने वीडियो मुझे भेजा इस प्रकार से। या जैसे मैंने आपको बताया था, एक बुढ़ा भारत में बोल रहा था मेरे को, अरे ये, ये तो कोई भी लिख सकता है कि क्या कर रहे हो, तो किसी सामान्य इंसान ने लिखी है। तो ये दिखाता है कि उनके हृदय में पाप बसा है और पहले बुरे कार्य किए हैं, इस कारण से ऐसी मनोवृत्ति है। हम उनके, उन, उनकी निंदा नहीं कर रहे हैं। The point is कि क्या उसका जो, जो डिजीज है उसका डायग्नोसिस चल रहा है कि क्यों ऐसा कर रहे हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? पहले जन्मों में जो पाप किए हुए उसके कारण से उनकी अब शास्त्र इत्यादि में श्रद्धा नहीं होती है। ठीक है ना? कितने लोग आपको मिलेंगे, अरे ब्राह्मणों ने लिख दिया ऐसे वैसे ऐसे करके बोल देंगे। <coughs> एक बार महाराज बोल रहे थे कि भागवत में ये क्यों लिखा है, एक व्यक्ति उनको बोला, तो महाराज गुस्से हो गए, बोले हाँ भाई अगली बार वेदव्यास जी भागवत लिखेंगे तो आपको बगल में बिठा देंगे कि भाई कोई गलती आप है तो संशोधन आप कर लीजिए। तो फिर वो <laughs> है कि नहीं, वेदव्यास जी पे आरोप लगाना चालू कर देते हैं लोग, ये चीज ठीक लिखी नहीं, ये तो हम नहीं मानते, ये तो अच्छा नहीं है। फिर ऐसे लोग आप समझ सकते हो कि आसुरी प्रवृत्ति वालों, कोई किसी का प्रश्न है क्या? यस, क्या जूम पे है? आसुर और राक्षस में क्या अंतर है? सामान्य दिखते हैं। देखिए ज्यादा मैं इसमें अभी मैं प्रवेश नहीं करना चाह रहा हूं, लेकिन मेन बात यह है कि असुरी व्यक्ति रजोगुणी होते हैं और राक्षसी व्यक्ति तमोगुणी होते हैं, मोटा मोटी बात। वैसे ऐसा नहीं कि प्योरली आप जानते हो कि प्योरली कोई व्यक्ति ना तो पूरी तरह रजोगुणी होता है, ना पूरी तरह सतोगुणी होता है, ना पूरी तमोगुणी होता है। प्राम-, प्रमुखता असुर लोग रजोगुण से प्रेरित रहते हैं और राक्षस लोग तमोगुण से। आसुरी तथा राक्षसी स्वभाव रजो तथा तमोगुण में होता है, जो सभी प्रकार के अनर्थों का कारण होता है। वह राग और द्वेष की प्रवृत्ति के अनुसार कर्म कराने वाला होता है और पापमय संस्कारों से युक्त होता है। साथ ही वह व्यक्ति का, यह प-, व्यक्ति का नरक में पतन कराने वाला होता है। यह असुर संपद है और यह अश्वत्थ वृक्ष का हे फल है। ये लाइन समझ में आ रही है? <coughs> देखिए, जो व्यक्ति शास्त्र को नहीं मानेगा तो क्या वो किसी को नहीं मानेगा?
मेरा प्रश्न समझ में आ रहा है? जो शास्त्र को नहीं मान रहा है, क्या वो किसी को नहीं मान रहा है? किसको मान रहा है? अपने मन को। हमारे दादाजी बोलते थे, बेटा सुनो सबकी, करो अपने मन की। हमने कहा, वाह, क्या दिव्य ज्ञान है, सुनो सबकी, करो अपने मन की। हाँ हाँ, यही बोलते, सुनो सबकी और करो अपने मन की। तो तुमने सुना क्या? फिर सुनने का मतलब क्या हुआ? तो तुम्हें अपने मन का ही करना था, तो सुनने की क्या जरूरत थी, बताइए। ये है उपदेश सीनियर, तथाकथित सीनियरों का। इसीलिए वैष्णवों का, भक्तों का संग करना चाहिए। मैं रिपीट कर रहा हूं इस बात को। भक्तों का संग किया है तो पहली चीज अपने जीवन में देखेंगे कि जीवन में नियम आएगा, कैसे खाना है, कब उठना है, क्या करना है, वो नियम आएगा। नियम नहीं आ रहा है तो वास्तविक रूप से संग का भी प्रभाव प्रकट नहीं हुआ। एटलीस्ट संग तो किया है लेकिन संग का प्रभाव प्रकट नहीं हुआ है। तो अब आपने यहाँ पे क्या सीखा? एकदम विपरीत। आप लोगों ने अभी दैवी संपद का मुख्य गुण क्या सीखा? शास्त्र पढ़ते हैं और बस शास्त्र पढ़ते हैं, ये सीखा था अभी? ये भी नहीं सीखा था। क्या सीखा था अभी? केवल पढ़ते हैं ये नहीं सीखा था, उसके अनुसार कार्य भी करते हैं। ठीक, दोनों चीज। और ये क्यों होता है? क्योंकि पहले के जीवन में इस प्रकार की प्रवृत्ति। अब आप यहाँ पे क्या सीख रहे हो? ये, ये एक बॉटम लाइन है उसकी के इस बीमारी के एक्सपेंशन है, जो भी आप देखेंगे। शास्त्र को बिल्कुल सम्मान नहीं देना और राग और द्वेष के अनुसार कार्य करना। जो अच्छा लगता है पूर्व जन्म के संस्कार के अनुसार वो करेगा, और जो अच्छा नहीं लगता वो नहीं करेगा। अब जो अच्छा लगता है क्या जरूरी है कि वो अच्छा हो? आ, क्या नाम बताता? कनक, कनक, हाँ, कनक चेतन प्रभु। इस जगत में हमें जो अच्छा लगता है क्या वो हमारे लिए अच्छा होता है? हिंदी समझते हैं आप? हाँ, नहीं सुने, आप बंगला अनुवाद करते ना। क्यों शानू प्रभु बताइए, जो आपको अच्छा लगता है वो हमेशा आपके लिए अच्छा होता है, है कि नहीं? जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति ऐसे परिवार में पैदा हुआ जहां लोग मांस खाते हैं, तो उसको स्वाभाविक है उसको मांस खाना अच्छा लगेगा, तो क्या उसके लिए अच्छा है? बिल्कुल अच्छा नहीं है। ये शराब पीते हैं पिताजी और बच्चा भी शराब पीने लगा, मान लो उसको अच्छा, तो अच्छा है? समझ रहा है मेरी बात? पिक्चर देखना मतलब, और बेसिकली इंद्रिय तृप्ति करना तो हर बद्धजीव को अच्छा लगता है, तो क्या उसके लिए अच्छा है? और इंद्रिय संयम करना खराब लगता है, उससे द्वेष होता है, तो उसके अनुसार वो कार्य नहीं करेगा। समझ रहे नहीं मेरी बात? तो दिख रहा है ना एकदम से कि नरक का रास्ता है ये।
यस। <coughs> तो कह रहे हैं कि अश्वत्थ वृक्ष का हे फल है। हे फल मतलब निकृष्ट, खराब, इस ऐसा जीवन हमको नहीं जीना है। इससे पहले कि मैं आगे जाए, नाम जप के संबंध में बोलना चाहता हूँ। नाम जप हो या भक्ति के कोई भी अंग हो, साधना भक्ति मतलब शास्त्र के आदेश से ही हम कर रहे हैं। मैं इसी कंटेक्स्ट में बोल दे रहा हूँ, शास्त्र शासनाएव, शास्त्र के शासन से ही जो भक्ति की जाती है उसको साधना भक्ति कहते हैं। सॉरी, गलत बोल गया, वैधि सा-, वैधि साधना भक्ति बोलते हैं। वैधि भक्ति, तुमको ये करना है, तुमको नाम जप करना है, ये नहीं शास्त्र बोल रहा है कि तुमको अच्छा लग रहा है या बुरा लग रहा है। मैं तो बहुत स्लो जा रहा हूँ इस पॉइंट पे ताकि बस समझ में आए। समझ में आ रहा है? इसलिए यह सोचना कि अरे मेरे को जप करना अच्छा नहीं लग रहा, मुझे सुबह उठना अच्छा नहीं लग रहा, तो यह वैधि भक्ति नहीं है। वैधि भक्ति मतलब विधि बताई जा रही है, ये करो और ये मत करो। डज it make sense? आप कहेंगे इससे क्या फायदा होगा? जैसे अभी हमारे एक भक्त हैं जिनकी कोविड में ड्यूटी लग गई, ठीक, कोविड सेंटर केयर में, केयर सेंटर में। अब उनको रात में 10 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक की ड्यूटी है। अच्छा लग रहा है? अच्छा, बिल्कुल नहीं लग रहा है। लेकिन सरकार शासन एव, सरकार के शासन से ही वो उस ड्यूटी को कर रहे हैं, तो सैलरी मिलेगी। ठंडे दिमाग से सोचिए, अगर हम शास्त्र का पालन कर रहे हैं तो भगवान यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, कौन सा गुण है वो? दैवी गुण। तो जो दैवी गुण वाले हैं वो मुक्त होंगे, भगवान का आशीर्वाद प्राप्त करेंगे, ठीक। और उसमें उनको राग और द्वेष की परवाह नहीं करनी है, इसको भगवान अप्रिशिएट करते हैं। क्या है वो? ये शाम तो अंतगतम पापम जननाम पुण्य कर्मणाम ते द्वंद्व मोह निर्मुक्ता भजन्ते माम निर्भता। जिनके पाप नष्ट हो चुके हैं, जिनने पुण्य कर्म किए हैं, वह द्वंद्व से मुक्त होकर के मेरा भजन करते हैं। कृष्ण क्या मतलब है इसका? द्वंद्व से मोह, द्वंद्व मोह से मुक्त होकर के क्या द्वंद्व होते हैं? हाँ, डुअलिटीज मतलब द्वंद्व, हाँ ठीक है, अंग्रेजी समझ रहा हूँ। सुख दुख लाभ हानि राग, ये अच्छा नहीं लग रहा मेरे को, मुझे गीता क्लास आना में मन नहीं कर रहा है जाने का, तो फिर यह है उसके अनुसार हम चल रहे हैं, तो फिर नहीं, या आज मेरा मूड नहीं कर रहा जप करने का, आज नहीं करते, तो यह सब जो है ठीक नहीं है, ये भगवान का आशीर्वाद प्राप्त करने की योग्यता नहीं है। तो एकदम एक ऑपरेशन कीजिए यहाँ पे ऐसे, और अंदर डाल लीजिए अंदर, उसको, उसको सील कर लीजिए कि शास्त्र शासन शास्त्र के शासन से ही जो भक्ति की जा रही है वह विधि भक्ति है, यही आगे जाकर के राग में परिवर्तित हो जाएगी। और जब राग मतलब भगवान से प्रेम, और अगर हम कहें हमें अच्छा नहीं लग रहा, हम आएँगे, हमारा मूड नहीं कर रहा, तो फिर यह दैवी गुण नहीं है। ठीक है, ओके। इस अध्याय का उद्देश्य इस बात को समझना है। किस बात को समझना है? <coughs> कि जो लोग शास्त्र का पालन करते हैं वह मुक्त होते हैं, उनके अंदर दैवी गुण होते हैं, वह उपादेय हैं, मतलब अच्छे गुण हैं, स्वीकार करना चाहिए। और जो लोग राग, राग द्वेष के अनुसार चल रहे हैं, अपने मन मर्जी से चल रहे हैं, वह आसुरी संपत्ति से युक्त हैं और ये हेय है। क्लियर? <coughs> भगवान दैवी संपत्ति के विषय में तीन श्लोकों में कहते हैं। इन श्लोकों में भगवान क्रमशः चार आश्रमों और चार वर्णों के कर्तव्यों का वर्णन करते हैं। इसकी व्याख्या मैंने आपको अभी जब हम श्लोक के शब्द बता रहे थे तो भी समझाया था। सबसे पहले वे एक संन्यासी के विषय में कहते हैं। एक संन्यासी को भय रहित होना चाहिए। क्या भय है? इस भय से मुक्त होना चाहिए कि यदि वह काम नहीं करेगा तो इसका भरण पोषण कैसे हो पाएगा। कितना सुंदर है ना, प्रभुपाद इसकी व्याख्या बड़े सुंदर करते हैं। एक भक्त इसका हृदय शुद्ध हो गया है, उसको पता है कि क्या है वो, अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मुलुक कह गए सबके दाता राम। बहुत अच्छा है नहीं कि अजगर किसी की चाकरी नहीं करता <coughs> और पंछी काम नहीं करता, लेकिन सभी के कृष्ण भरण पोषण करने वाले हैं। तो मैं एक शरणागत भक्त हूं, तो मेरी, मेरा भरण पोषण क्यों नहीं करेंगे? लेकिन जिसका हृदय शुद्ध नहीं है वो ऐसा जीवन जी नहीं सकता है। <coughs> तो अभी कैसे ये स्थिति आई? वर्णाश्रम के नियमों का पालन करेंगे या भक्ति? हम तो भक्ति करके शुद्ध होंगे भक्त लोग, लेकिन क्रमशः वह वर्णाश्रम के नियमों का पालन किया, उसका हृदय शुद्ध हो गया, तो अब इस बात की अनुभूति करता है कि भगवान मेरी रक्षा हर जगह कर रहे हैं, और इस कारण से वह अभय को प्राप्त होता है। समझ में आ रही बातें? इसका लिंक है अगले वाले से देखिएगा। आश्रम और वर्ण के कर्तव्यों का पालन करने से उसका मन शुद्ध होता है। ये लाइन समझिए, सत्व संशुद्धि का मतलब है सम्यक शुद्धि, बढ़िया से उसका सत्व यानी कि उसका चित्त, मन, बुद्धि, अहंकार वह शुद्ध है। क्योंकि हृदय शुद्ध है, और हृदय क्यों शुद्ध है? नियमों का पालन करके। उसने पहले ब्रह्मचारी का पालन किया, फिर गृहस्थ, फिर वानप्रस्थ और फिर अब संन्यास। इन सभी में उन उन वर्णों और आश्रमों के दिव्य गुणों का उसने अनुशीलन किया, उस कारण से उसका हृदय शुद्ध हुआ। हृदय शुद्ध हो गया तो वास्तविकता समझ में आई कि भगवान ही मेरे रक्षक हैं।
समझ में आ रही है बात? इसलिए वह अब संन्यास लेने के योग्य है। वह ज्ञान प्राप्ति के साधनों यथा श्रवण आदि के संबंध में पूर्ण ज्ञान रखता है। ज्ञान योग अवस्थिति मतलब वो जानता है कि ज्ञान श्रवण से होता है तो शास्त्र को श्रवण करना, अध्ययन करना, इसमें संन्यासी की रुचि होती है। संन्यासी के ये केवल यही गुण नहीं है, भगवान इसको एक तरह से समास में, शॉर्ट में बोल रहे हैं, बहुत सारे संन्यासी के गुण हैं। जैसे चित्त की एकाग्रता बहुत बड़ा गुण है संन्यासी का, कृष्ण में ही मन रहना चाहिए, मन वचन और कर्मों से केवल कृष्ण की ही सेवा होनी चाहिए, ये सब आप जानते हैं। तो संन्यासी के और भी गुण हैं, भगवान केवल शॉर्ट में बोल रहे हैं, उपलक्षण से अन्य गुणों को भी समझना चाहिए। संन्यासी गुण समझ में आ गया आप लोगों को? ऐसे कोई उत्तर नहीं आ रहा है, मतलब नहीं, हाँ ठीक, हाँ जल्दी हाँ बोल दो, नहीं तो क्लास और, और, और समझाएँगे और व्याख्या करेंगे। समझ में आ रहा है ना? <coughs> ठीक है, चलिए प्रश्न करते हैं। विजय, संन्यासी का पहला गुण क्या है?
शास्त्रों को मतलब पढ़ते।
वेरी नाइस। विवेक, भय से मुक्त रहना चाहिए। और भय से मुक्त क्यों रहता है सचिन? क्योंकि उसके अकाउंट में बहुत सारे पैसे हैं। <laughs> सिंपल सी बात है, अकाउंट में पैसे हैं इसलिए भय से मुक्त है। कलयुग में तो ऐसे संन्यासी होता है, और क्या, दो करोड़ रुपए जमा कर दिए, संन्यास ले लिया। <laughs> ये सब आने वाला है। क्यों भय से मुक्त रहते? <coughs> अपने अपने को भगवान में क्या क्या ये बताया गया था? ध्यान पूर्वक सुनिए। कौन बता सकता है कि संन्यासी कौन अभय, संन्यासी को भय क्यों नहीं होता है? भगवान का आश्रय लिया। सब लोग जनरल उत्तर दे रहे हैं। अभी क्या बताया था मैंने, यहाँ सामने क्या लिखा है? सा, देखो सामने लिखा होने के बाद भी मन में नहीं घुस रहा है। अरे वो तो ठीक है भाई, वो तो समझ में आ रहा है। उसका मन शुद्ध होता है। अरे मिल गया, मिल गया। उसका मन शुद्ध होता है। मन क्यों शुद्ध होता है? क्योंकि उसने पहले वर्ण और आश्रम के नियमों का पालन किया है। सारे उत्तर देखो कृष्ण भावना में जनरल उत्तर दे सकते हो, गलत नहीं है, लेकिन जो पढ़ा रहे हैं उसको तो उत्तर देना चाहिए ना। <coughs> ठीक है, इसके बाद वे गृहस्थ के विषय में कहते हैं, दान अर्थात एक गृहस्थ अपना भोजन और अन्य वस्तुएँ जिन्हें उचित तरीके से, जैसे कि शेयर मार्केट, जैसे कि <laughs> और पाप के तारीख, आजकल वही तो उचित तरीके हैं रिश्वत लेकर के। <laughs> कि नहीं, नहीं <laughs> ठीक है, नहीं वो, वो सब गलत तरीके। <coughs> जिन्हें उचित तरीके से एकत्रित किया गया हो उसको योग्य व्यक्ति को देता है। इसको आप आगे भी सीखने वाले हो, <coughs> ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आजकल के देखिए जीवन में ये दुख की बात है कि प्राय लोग क्या सोचते हैं कि दो तीन बच्चे जो पैदा हो गए उनका ही पालन कर लिया तो मैं अब परम आश्रम में हूं, सर्वश्रेष्ठ आश्रम में हूं, उन्हीं के लिए भोग जुटा लिया तो मैं सर्वश्रेष्ठ हूं, मेरा जीवन सफल है, कितना अच्छा गृहस्थ हूं मैं।
लेकिन महाराज बहुत अच्छा बता रहे थे, गृहस्थ आश्रम की एक बहुत बड़ी दिक्कत है कि इस प्रकार से संकीर्ण मानसिकता हो जाती है। संकीर्ण समझ रहे हैं, बस ये पत्नी है, ये बच्चे, अब तो माता पिता को भी नहीं पूछते। एटॉमिक क्या? न्यूक्लियर न्यूक्लियर फैमिलीज़ हमारा ज़्यादा उसमें बोलने की मेरी इच्छा भी नहीं है, बट दान से क्या होता है? पहली बात ये कि जब व्यक्ति धन कमाता है, हमेशा उचित तरीके से कमा भी नहीं पाता है, कुछ ना कुछ उसमें पाप रहता ही है। तो उसको हम जब दान करते हैं ब्राह्मणों को, वैष्णवों को, तो उससे हमारा धन शुद्ध होता है। महाराज की बात बहुत अच्छी से आप सब जानते ही हैं कि अगर गृहस्थी गृहस्थ के पास धन बढ़ रहा है तो उसे क्या करना चाहिए। आप सब जानते हैं उसको कि मान लो कोई नाव में बैठा है और पानी भरना शुरू हो जाए तो क्या वो बहुत खुश होगा विजय? कह रहे वाह पानी आ गया, अब हमसे चाय बनाएँगे। पानी निकालना शुरू करेगा, नहीं तो वही पानी उसके डूबने का कारण होगा। तो अगर धन बढ़ रहा है और उसको भगवान की सेवा में नहीं लगा रहे हैं तो फिर निश्चित रूप से वो धन व्यक्ति को इंद्रिय तृप्ति में प्रवृत्त करेगा, निश्चित रूप से हंड्रेड परसेंट। इसीलिए बोल रहे हैं गृहस्थ जीवन में व्यक्ति को दान करना ही चाहिए। ठीक है, आपको क्या कितना करेंगे? फाइव परसेंट से शुरू कीजिए। क्या हम नाइन्टी फाइव परसेंट में जी नहीं सकते? सोचिए, अगर एक लाख रुपए कोई कमा रहा है तो क्या वो पचानवे हजार रुपए में जी नहीं सकता? मैं तो ऐसे भक्तों को देख रहा हूँ जो दस हजार में पाँच आदमी जी रहा है। पाँच थे, कितने थे? पाँच बच्चे, दो पत, पाँच तो सात लोग जी रहे हैं दस हजार में। और नाइन्टी फाइव हो क्या रहा है कि जो मेरे भोग की वस्तुएँ हैं या भोग की चीजें हैं, उनको मैं कम नहीं करना चाहता, ये प्रॉब्लम है। मैंने आपको पहले बताया था, एक डिवोटी माता जी हैं, उनको मैंने बोला कि आप कुछ दान अगर करना चाहिए, उन्होंने स्वीकार किया कि मेरे को नए नए कपड़े पहनने की बहुत रुचि है। तो मैंने कहा कि आप मतलब एक बार ना कपड़ा पहनिए वो वाला जो आप नया लेने वाली हो, अपने जो पुराने कपड़े हैं उसी में संतुष्ट हो जाइए और उसी धन को आप किसी गरीब को दे सकते हैं या किसी वैष्णव को दे सकते हैं, है कि नहीं? जिसके पास ऑलरेडी सौ कपड़े हों तो वो एक नहीं, एक कपड़ा नहीं भी खरीदेगा तो क्या होने वाला है उससे? पुराने कपड़े में रह के संतुष्ट रह सकता है। और वो कपड़े भी पुराने नहीं होते हैं। ये बहुत बात बहुत सिंपल सी लगती है लेकिन बहुत गंभीर है। अगर हर व्यक्ति सोचे कि मैं अपनी आवश्यकताओं को कैसे कम करूँ, स्पेशली गृहस्थ लोग तो समाज में ज्यादा है ना, और अपनी सुविधाओं को, अपने भोग की वस्तुओं को दूसरों के लाभ के लिए मैं कैसे दूँ, समाज कितना अच्छा हो जाएगा। है ना विचार नहीं बात? लेकिन हम बस एक, और यही इसके विपरीत असुरी विचार, इकट्ठा करो, खाओ खाओ, खा नहीं पाएँगे, इकट्ठा करो इकट्ठा करो इकट्ठा करो।
तो ये <coughs> दिव्य गुण है गृहस्थों का, दान देना चाहिए। दमह अर्थात वह बाह्य इंद्रियों का संयम करते हैं। बाह्य इंद्रिय मतलब ज्ञानेन्द्रियाँ, कर्मेंद्रियाँ। यज्ञ अर्थात अग्निहोत्र आदि नियत कर्तव्यों का पालन करता है, ये तीन गृहस्थों के गुण है। तो आपको प्रश्न आएगा, प्रभु जी अग्निहोत्र कैसे करेंगे? तो अग्निहोत्र नहीं कर सकते, कोई ज़रूरत भी नहीं। क्या करना है? हरे कृष्णा हरे कृष्णा, हाँ कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। यही यही बात भगवान चैतन्य महाप्रभु कह रहे हैं। कैसे गृहस्थों का उद्धार हो सकता है? दो बात, एक भगवान का नाम संकीर्तन, नाम जप, और दूसरा वैष्णवों की सेवा। इसके द्वारा ही महाप्रभु कह रहे हैं कि गृहस्थ जीवन में व्यक्ति का उद्धार हो सकता है। तो वैष्णव सेवा में स्वाभाविक है कि हमें धन भी खर्च करना पड़ेगा, करना चाहिए और बड़े सुख से करना चाहिए। और ये ध्यान देना होगा कि जो भी दान सत्पात्र को करते हैं वो अगले जन्म में अगर आप लेना चाहते हैं तो इतना आएगा कि आप संभाल नहीं पाएँगे। ये हम अब इसके लिए भागवतम का टू थ्री सेवनटीन आप पढ़ लीजिएगा। अब मेरे पास समय नहीं उसकी व्याख्या करने के लिए, लेकिन अगर ब्राह्मण वैष्णव को देते हैं तो इतना आएगा कि हम संभाल नहीं सकते, वही मतलब संभाल नहीं सकते, अनंत आएगा, बहुत सारा आएगा। अब ब्रह्मचारियों अपना नियम सुनना चाहते हैं, अपना धर्म, ठीक बोल दे, ठीक। अब भगवान ब्रह्मचारी का वर्णन कर रहे हैं। वह अध्ययन में संलग्न रहता है, जिसे ब्रह्म यज्ञ भी कहते हैं, स्वाध्याय। तो ये समझना चाहिए कि केवल स्वाध्याय ही एक गुण नहीं है, अन्य गुणों को आप भागवतम के सप्तम स्कंद में सुन सकते हैं। ब्रह्मचारी गुरुकुले वसंत दंतम गुरोहितम, है ना, ये श्लोक है। गुरुकुल में रहता है और वो बॉसवत रहता है, वो सबको ऑर्डर देता है। बॉसवत नहीं रहता है, अच्छा, तो बड़ा स्पष्ट लिखा है दासवत रहता है। दास के भाव, ठीक है, दासानुदास, लेकिन दास के भावना में रहता है, सेवा करने के लिए उद्यत रहता है। ये ब्रह्मचारी का जीवन है, ठीक है। और ऑब्वियसली स्वाध्याय भी एक बहुत महत्वपूर्ण है, स्पेशली स्वाध्याय। स्वाध्याय क्यों बताया गया था बताओ, क्या कारण से मैंने स्वाध्याय के फोकस किया था, किसी को याद है? शास्त्र के ज्ञान को समझेगा, पढ़ेगा तो आगे जाकर के जिस भी आश्रम में जाए, मोस्टली मान लो गृहस्थ में जाता है, कहीं भी जा रहा है, तो उसका जीवन भोगमय नहीं रहेगा। उसको पता रहेगा कि धर्म क्या है, धर्म के सिद्धांत क्या है। और ऐसे ही बोका की तरह रहे, बिल्कुल कुछ पता ही नहीं चला, तो फिर <laughs> नहीं, हाँ, कुछ पता ही नहीं कि क्या चला, शादी कर ली, कुछ पता ही नहीं कि नियम क्या है, ऐसा तो ना होता है। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ये संतान उत्पत्ति के लिए ही पत्नी का संग करना चाहिए। अब अगर आजकल के जमाने में किसी को बताओ तो उसको रिवोल्टिंग लगता है, ये क्या बोल रहे हैं आप। लेकिन पहले जमाने में जब 20 साल उसने ब्रह्मचर्य का पालन किया है तो ये कोई उसके लिए विशेष बात नहीं लगती। जस्ट इसे लाइक इंद्रिय संयम करना ये स्वाभाविक है, बचपन से सीखता आया है तो उसे पता है कि जीवन का उद्देश्य भोग नहीं है, जीवन का उद्देश्य भगवत प्राप्ति है, ठीक है।
वह वेदों का अध्ययन करने में निष्ठ रहता है जो अपौरुषेय हैं, अर्थात किसी सामान्य व्यक्ति के द्वारा नहीं बोले गए हैं। ठीक? भगवान ने स्वयं इसको अपनी निश्वास से प्रकट किया है। वेद उन, उन भगवान का अनुभव प्रदान करते हैं जो दिव्य शक्तियों से युक्त रहते हैं। यह ब्रह्मचारी का गुण है। तो अब समझ में आ रहा है श्रद्धा से क्या फ़ायदा होता है? भगवान की बात समझ में आती है, भगवान के गुण समझ में आते हैं और व्यक्ति भगवान के प्रति आकृष्ट शुरुआत से ही होने लगता है। क्लियर? ठीक। अब वह वानप्रस्थ का वर्णन करते हैं। वह तपस्या में संलग्न रहता है। तपस्या तीन प्रकार की होती है, जिसका वर्णन अठारहवें अध्याय में किया जाएगा। यह वानप्रस्थों का गुण है। अब देखिए, एक प्रश्न बनेगा कि ये स्पेशली वानप्रस्थों को क्यों बोल रहे हैं तपस्या करने के लिए? ये प्रश्न आ सकता है कि तपस्या सबको करनी चाहिए। देखिए, बहुत अच्छा एक डिबोटी समझाए कि गृहस्थ जीवन में भोग का बहुत संस्कार होता है। तो व्यक्ति अगर तुरंत संन्यास लेगा तो फिर उसको धारण नहीं कर पाएगा, भोग में फिर से गिर जाएगा। तो इसलिए स्पेशल विधान है तपस्या का वानप्रस्थ में, ताकि जो भोग का संस्कार एकत्रित हुआ है गृहस्थ जीवन में, उसका मार्जन हो जाए और फिर वह संन्यास के लिए योग्य हो जाए। ये समझ में आ रहा है तपस्या क्यों करते हैं? सचिन बताइए, वानप्रस्थ में विशेष रूप से तपस्या को क्यों कहा जा रहा है? माइक पे बताइए, ज़ोर से बोलिएगा।
उसको डायरेक्ट संन्यास नहीं देते क्योंकि वो भौतिक उससे निकला है, दोबारा भौतिक भौतिक में दोबारा नहीं हो जाए तो पहले तपस्या करने के लिए बोला जाता है उसको।
यस, उसके जो गृहस्थ के जीवन के, हाँ यस, भोग का संस्कार है वह तपस्या से खत्म हो, फिर वह संन्यास के योग्य बनेगा।
खत्म हो जाएगा तपस्या फिर संन्यास के लिए बोला।
अब आप जानते हो कि हम इस कलयुग में कोई ऐसे सेवा नहीं, ऐसी तपस्या नहीं कर सकते कि पत्ते चबाएँ और ये कोई भी नहीं कर सकता। तो तपस्या का अर्थ यही है, हरे कृष्ण मंत्र का जप करे, साधना भक्ति करे, अच्छे से अच्छे से भक्ति करे और भोग का कोई स्थान नहीं है। भोग का कोई स्थान नहीं। जो गृहस्थ जीवन के भोग हैं उनको बिल्कुल जीरो पे लेके आ जाए। एक भक्त मजाक में कह रहे थे, divorce is fast track to वानप्रस्थ आश्रम। <laughs> ठीक है, ये तो मजाक के लिए, मजाक के बाद हाँ, उसके बाद दोबारा भी कर लेते हैं, उसकी बात सही है। चलिए, कह रही तो मजाक की बात, डाइवोर्स नहीं करना चाहिए। अब ब्राह्मण के गुणों का वर्णन किया जाएगा। ब्राह्मण के बहुत सारे गुण हैं, बहुत सुंदर है और इन अर्थ गुणों को समझने का प्रयास कीजिए। आर्जव का अर्थ है सरलता व श्रद्धालु श्रोताओं से महत्वपूर्ण विषयों के अर्थ को ना छुपाना जिसे उसने समझा है। ये लाइन समझ में आई? बहुत सुंदर अर्थ है। जो उसने वेद का, भागवत का, जो भी भागवत की बात करें, गीता भागवत जो पढ़ रहा है, जो उसको यथावत समझ में आया है वह छुपाए नहीं। क्यों नहीं छुपाऊँगा मैं? या सॉरी, क्यों छुपाएगा व्यक्ति?
जब मैं ये सोचूँगा कि अरे भाई इसको पता चल जाएगा तो यह भी ज्ञानी हो जाएगा। समझ गए ना? तो इस ईर्ष्या से, मात्सर्य से बिल्कुल रहित है, इसलिए बड़े सरल होते हैं। जैसे आप जानते हो दुर्योधन, क्या नाम था? नाम बताओ उसका उसका। धृष्टद्युम्न। द्रोणाचार्य जी जानते थे कि धृष्टद्युम्न को उनको मारने के लिए यज्ञ से पैदा किया गया है, लेकिन बड़े सरलता थी कि सारा युद्ध का ज्ञान दिया। इसीलिए तो भगवान दुर्योधन ने कटाक्ष किया था। क्या श्लोक है वो? दृष्टवा पांडवानिकम व्यूढ़म दुर्योधनम तदा आचार्यम उपसंज्ञम राजा वचनम अब्रवीत। श्लोक भूल रहा हूँ मैं, उसके आगे वाला श्लोक बोलते हैं कि देखो, ये देखिए, ये देखिए आपके शिष्य ने ये सब, तव शिष्येण धीमता, बहुत बुद्धिमान आपके शिष्य ने, दुर्योधन बोल रहा है द्रोणाचार्य को, देखिए देखिए कितने बुद्धिमान शिष्य ने आपके सामने ये सेना खड़ी करी है। जो आपने सरलता पहले दिखाई अब वह न दिखाइएगा दोबारा, ये कहने का अर्थ था कटाक्ष का। तो ये देखिए क्या सरलता है दुर्योधन की, अपने गुरु जी पे ही कटाक्ष कर रहा है। तो लेकिन आप देख सकते हैं द्रोणाचार्य में ये गुण था। क्लियर समझ में आ रहा है? सरलता का अर्थ समझ में आ रहा है आर्जव का? <coughs> जो शास्त्र का अर्थ है उसको छुपाए नहीं, सामने सत्य सत्य ठीक ठीक तरह से समझाएँ, ठीक है। अहिंसा का अर्थ है प्राणियों की जीविका का छेदन नहीं करना, मतलब उनको अनावश्यक नहीं मारना, स्पष्ट है। सत्य का अर्थ है कि दृष्ट वस्तु के संबंध में सही वक्तव्य देना जिससे गलत अर्थ प्रस्तुत न हो। जो उसने दृष्ट देखा, जो देखा है, जो उसकी समझावट है, उसको यथावत बोलना। गवाही समझते हैं, सच्ची गवाही देना। इस संबंध में प्रभुपाद जी एक अपना बता रहे थे उदाहरण कि एक बार एक व्यक्ति को, एक सम्माननीय व्यक्ति को एक अंग्रेज ने गाली दी। गंगा जी के तट पे ऐसा कुछ तो हुआ था। तो वहाँ पे एक ब्राह्मण थे, तो उस व्यक्ति ने उस अंग्रेज के खिलाफ केस कर दिया। तो उसने कहा भाई कोई और गवाह है क्या, उसने ऐसे गाली बकी। तो एक ब्राह्मण को बुलाया गया जो वहाँ पे थे। हाँ एक ब्राह्मण थे। तो ब्राह्मण ने कहा मुझे अंग्रेजी तो नहीं पता, लेकिन उन्होंने ये, ये शब्द बोले थे, और जो भी उन्होंने बोला था, मतलब गाली गलौज जो भी था, मतलब शुद्ध बातें बोली थी, वो सब उन्होंने यथावत प्रस्तुत कर दिया। डजंट मेक सेंस? मैं एग्जाम्पल की तरह समझा रहा हूँ। वैसे <coughs> सत्य का अर्थ यही है, जैसा है उसको यथावत प्रस्तुत कर देना चाहिए, ठीक है। और साथ साथ आपने कभी देखा है ऐसा कि भक्तों में तो बहुत बार मैं देखता हूँ, वो झूठ नहीं बोलते हैं लेकिन सत्य भी नहीं बोलते। इसका अर्थ समझते हैं? मतलब देखा है कुछ, लेकिन जरूरी नहीं है कि आपको सत्य बता रहे हो कि जैसा देखा है। कभी ऐसा हुआ है आपके संग? हम मैनेजर के रूप में तो बहुत पता नहीं ऐसा क्यों, अरे उस डिवोटी ने बोला था, हमारे कहा ऐसे विश्वास नहीं करिए, आप पूरा इन्वेस्टिगेट कीजिए।
बहुत बार हम जगत में देखते हैं कि लोग देखते हैं लेकिन यथावत प्रस्तुत नहीं कर पाते। आपको उस दिन याद ही होगा, मेरे भक्त कौन मेरे बगल में शायद पार्थ या कोई बैठा हुआ था, तो ब्रह्मचारी किचन चल रहा था उस समय, और एक भक्त आकर के बोले, प्रभु जी एक हजार ब्रह्मचारी बैठे हैं प्रसाद पाने के लिए। मैंने कहा एक हजार? हमारे इसमें सप्लाई में पार्षद कितने सप्लाई में कितने लोग हैं? डेढ़ सौ लोग। हमें कहा डेढ़ सौ ब्रह्मचारी सप्लाई में है तो एक हजार कहाँ से आ गए भाई? <laughs> और एकदम प्रभु जी चपाती नहीं, एक हजार ब्रह्मचारी। <laughs> तो अब देख रहे हैं कि मतलब ठीक है तुम सेवा करना चाहते हो, लेकिन बात तो सही बोलो। कहाँ डेढ़ सौ उसके आगे एक जीरो लगा दिया उन्होंने, मतलब ऑलमोस्ट एक जीरो लगा दिया। तो इस प्रकार से मैं बहुत बार देखता हूँ, कई बार मैं अनुभव किया इस प्रकार से। तो मैं बहुत किसी भी वक्त से डील करता हूँ, कुछ बोल रहा है किसी के बारे में, I always take it to the grain of salt, क्योंकि हर व्यक्ति के अंदर ब्राह्मण का अनुकूल होता नहीं, वो यथावत नहीं बोल पाते। <coughs> दुर्गुण है, अब क्या कर सकते हैं। अक्रोध का अर्थ है दुर्जन व्यक्ति के द्वारा अपना तिरस्कार होने पर उठने वाले कोप का निरोध करना। अब आपको ध्यान देना होगा, यही चीज एक क्षत्रिय के लिए गड़बड़ हो जाएगा। क्षत्रिय का अपमान कर रहा है, तिरस्कार कर रहा है, ललकार रहा है और चुपचाप बैठ जाए तो क्या होगा उसके लिए? यह उसके लिए आसुरी हो जाएगा। ये अभी आप चौथे श्लोक में सीखेंगे। इसीलिए अर्जुन को नहीं कहना कि तुम जंगल चले जाओ। मेरी बात समझ में आ रही है? One man's food is another man's poison. ब्राह्मण जो है वह उसको सहन करना होता है, लेकिन क्षत्रिय को सहन नहीं करना होता है। मेरी बातें समझ में आ रही हैं? <coughs> ब्राह्मण बिजनेस नहीं कर, मतलब विशेष परिस्थिति में कर सकता है, लेकिन सामान्यतः नहीं करता है, और नौकरी तो बिल्कुल नहीं कर सकता। लेकिन शूद्र नौकरी करते हैं और वैश्य बिजनेस करते हैं। समझ रहे हैं मेरी बात? ठीक। नहीं, उनसे होता नहीं वो बात है, लेकिन आप ही ने मुझे बताया था एक बार, इसलिए मैं आप सामने, इसलिए मैं अपने वक्तव्य को चेंज किया कि भागवत में लिखा गया है ब्राह्मण किसी विशेष परिस्थिति, याद आ गया ना, विशेष परिस्थिति में, विशेष परिस्थिति में एक ब्राह्मण, क्या कहते हैं उसको, बिजनेस कर सकता है, लेकिन शूद्र जो कुत्ते का वृत्ति है वो कभी नहीं स्वीकार करना चाहिए। ब्राह्मण को कभी शूद्र के कार्य नहीं करना चाहिए, ब्राह्मण को कभी नौकरी नहीं करनी चाहिए। अनुपम कृष्ण प्रभु, ब्राह्मण को कभी नौकरी नहीं करनी चाहिए। <laughs> छोड़ के आगे, यस गुड बॉय। और बहुत मजबूरी हो तो बिजनेस करना चाहिए। नहीं, यहाँ तो वैष्णव के रूप में है भक्त तो कहते या तो कोई भी सेवा करे। ये हमारा मजाक कर रहे हैं हम तो, ठीक है।
लेकिन एक ही समझना चाहिए कि ब्राह्मण भी करियर है। हम अध्ययन करें, सब लोग शास्त्र नहीं पढ़ पाते हैं, उनको हम दिव्य ज्ञान प्रदान करें, दिव्य आलोक दें, ये भी बहुत सफल जीवन है। और भगवान की कृपा से भगवान सब व्यवस्था करते हैं। आज मैं कल एक बहुत सुंदर रिफ्लेक्शन इसके संबंध में आया। मैं लोगों से मिल रहा हूँ, मैं से बात कर रहा हूँ, आप लोग जप में आइए, तो उनके जीवन में बहुत परिवर्तन आ गया है। जैसे एक मैं घर में गए थे तो उनकी बच्ची बहुत छोटी थी, अभी वो बीए में आ गई है ऐसा करके। तो मैं सोच रहा था कि मेरा जीवन एकदम फिक्स्ड है, दस बाई आठ का रूम, सुबह मंगल आरती, जप, साधना, सेवा, वापस घूम फिर के फिर गीता क्लास, फिर वही दस बाई आठ का रूम। तो आप लोग के जीवन में ऐसा ही हो रहा होगा, ज्यादा परिवर्तन नहीं है, कोई मटीरियली कुछ हम ज्यादा चेंज नहीं कर रहे हैं। अगर कुछ परिवर्तन आ रहा है तो केवल कॉन्शियसनेस का परिवर्तन आ रहा है। क्या आप समझ पा रहे हैं मेरी बात को? स्पेशली जो लोग ब्रह्मचारी आश्रम में हैं बहुत समय से, we can, सो इससे हो क्या रहा है, हम बाकी चीजों से डिस्ट्रैक्ट होकर नहीं होकर के we can focus on the absolute truth, we can focus on shastra, और उसके द्वारा हम दूसरों की मदद कर सकते हैं। और बाकी लोग इतने सारे डिस्ट्रैक्शन में पड़े हैं, ये करना है, वो पाना है, ये करना है, वो करना है, बहुत सारे चेंजेस चाहिए जीवन में, तो इस प्रकार से व्यक्ति फोकस नहीं कर पाता। तो यह भी एक कर्तव्य है और भगवान चाहते हैं इस प्रकार से कुछ ब्राह्मण बने जो शास्त्र को जाने, शास्त्र का पालन करें, दूसरों को बताएँ। ठीक है। शांति अर्थात मन का संयम स्पष्ट है, मन को भोग में नहीं जाने देना। अपैशनम अर्थात परोक्ष में दूसरे की निंदा नहीं करना। तो कोई व्यक्ति अगर ब्राह्मण बनना चाहता है तो ऐसा नहीं है कि हम पीछे पीछे उसको सामने वाले को, कभी कभी ऐसा हुआ आपके संग कि हम किसी की निंदा कर रहे हो, रूम पे आ गया एकदम से, कभी हुआ ऐसा? <laughs> कभी क्या आप किसी की <laughs> कुछ बोल रहे हो, नेगेटिव बोल रहे हो और तदरा दरवाजा खुला और वो आ गया, अरे आप आ गए। <laughs> तो कितना हम संकोच करते हैं। तो ऐसे ही सोचना चाहिए कि हम किसी की निंदा कर रहे हैं और वो सामने हो तो उसे कितना बुरा लगेगा। <laughs> दया अर्थात दूसरों के दुख को सहन ना कर पाना, बहुत सुंदर बात थी। आज भी एक प्रश्न उठाया गया कि महाप्रभु तो भगवान हैं, तो दुख, यही दुख अपार, ये दुख अपार कैसे हो रहा है, वो दुख कैसे हो रहा है, दुखी है कि वो सुखी है, क्या कहना चाहते हैं? तो कह रहे हैं कि हाँ भगवान है, सुखी हैं, उसी प्रकार से भक्त अपने में पूरी तरह सुखी है। लेकिन जब वो देखते हैं कि अन्य लोग व्यर्थ में भोग में पड़े हुए हैं, दुख भोग रहे हैं, तो वह दुखी हो जाते हैं। कल मैंने बहुत सुंदर बात पढ़ी, ऑलमोस्ट मैं उसका सेमिनार देने वाला था त्रिनादपि सुनिचेमना पे, संबोधन भाष्य बहुत अच्छा है, आप देंगे कभी समय मिलेगा तो। एक बात बहुत अच्छी थी उन्हें बताई कि जो व्यक्ति निरपराधिक रूप से जप करता है उसके हृदय में दूसरों को कृष्ण भावना देने की भावना अपने आप ही उदित हो जाती है। It's like an obsession, is एक नशे की तरह, नशा नहीं कहना चाहिए, मतलब वो रहा, वह रह नहीं सकता कृष्ण भावना को दूसरों को दिए बिना। ये एक मुख्य लक्षण है निरपराधिक जप करने का।
हृदय में दया, करुणा अपने आप व्यक्ति की आती है। तो अभी समझ पा रहे हैं दया का अर्थ क्या है? दूसरे दुखी हैं, उसको वह सहन नहीं कर पाता, इसलिए वह दूसरे को ज्ञान देते हैं। अलोलुप्त्व अर्थात लोभ का अभाव। ये तो आप जानते हैं, कहानी सुनाई थी ना मैंने आपको, राजा कृष्णदेव राय की। कृष्णदेव राय जी एक बार, अब अब की बार सही कहानी सुनाऊँगा। एक ब्राह्मण के पास गए और कहा, आपको कुछ दान चाहिए? आप बहुत गरीब हो। तो क्या उन्होंने बोला, नहीं, मेरे आँगन में एक इमली का पेड़ है। पिछली बार नीम का उगाया था। इमली का पेड़ है और मेरे शिष्य थोड़ा चावल या जो भी गेहूँ लेके आते, चावल लेके आते हैं, उनकी पत्नी जो है इमली का चटनी या सब्ज़ी बना देती है और मैं से रोज वही खा करके संतुष्ट रहता। ये उसका लोभ से रहित होना। मैं खाली कहानियों के माध्यम से समझा रहा हूँ। एक ब्राह्मण का इस प्रकार से गुण। एक और गुण आप जानते हैं, चाणक्य पंडित के बारे में सब जानते हैं कि एक बार चाणक्य पंडित जी एक कुछ कार्य कर रहे थे दीपक की रोशनी में, तो एक व्यक्ति आया उनसे बात करने के लिए, तो उन्होंने कहा एक मिनट रुकिए, तो दीपक को बुझा दिया और फिर दूसरा दीपक चालू कर दिया। तो उनको समझ में नहीं आया ये क्या कह रहे हैं। तो कह रहे हैं कि जब तब मैं राजा का काम कर रहा था इसलिए राजा का तेल इस्तेमाल कर रहा था, अब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो मैं अपना तेल इस्तेमाल कर रहा हूं। तो इस प्रकार से पूरी तरह से वह राजा से इंडिपेंडेंट थे। समझ रहे हैं मेरी बात? यस, कोई लोभ नहीं रहता था। मार्दव अर्थात कोमलता, अर्थात सत्पात्र के संग के विच्छेद को सहन ना कर पाना। <coughs> कोई अच्छा व्यक्ति है, गुरुजन है, और हृदय में कोमलता रहती है ब्राह्मणों की, वो हिंसा सहन नहीं कर सकते हैं। और हिंसा की बात है ही साथ साथ, मतलब कोई व्यक्ति बहुत प्रिय है, वो चला जाता है तो उनको दुख होता है, ये बात बोल रहा है। ह्री अर्थात विकर्म हो जाने पर लज्जा होना। मेक सेंस? कोई गलत कार्य हो जाए, वो गलत कार्य तो किसी से भी हो सकता है, आप जानते हो, लेकिन उनको खराब लगता है। ये भक्तों में स्पेशली हम देखते हैं कि भक्त लोग जब भक्ति करते हैं, उनसे कुछ गलत कार्य हो जाता है तो उनको बहुत दुख लगता है। ये भक्ति हो, भक्त अच्छे भक्त होने का प्रमुख लक्षण है। भक्त गलती हो सकती है, भक्त से हो सकती है, लेकिन उसको खराब लगना चाहिए और वह उसको सुधारता। जैसे कि आप जानते हो परीक्षित महाराज ने जब सांप फेंक दिया था शमिक ऋषि के ऊपर ना, तो उनको बहुत दुख लगा था और बोले कि जो भी भगवान की तरफ से दंड आना है वो तुरंत अभी आ जाए, मेरे आगे के जो वंशज हैं उनको ये भोगना ना पड़े, है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट। अचापल अर्थात व्यर्थ की क्रियाओं का भाव, मतलब इंद्रियों का व्यर्थ प्रयोग नहीं। एक भक्त बहुत अच्छा मुझे बोल रहे थे, प्राणनाथ प्रभु, मुझे बहुत उनकी बात याद आ, कुछ भक्तों की बात बड़ी अच्छी होती है। वो कहते हैं कि मैं जब चाहे कितना भी कर लूं थकता नहीं। कई बार 118 से माला करते थे जब यहाँ पे थे, लेकिन जब मुझसे कोई भौतिक बात करता है तो मैं तुरंत थकान का अनुभव करता हूं। बहुत अच्छा लगा।
तो यानी कि ये सब व्यर्थ की बातें करना, फालतू की बातें करना, यह सब ब्राह्मण का गुण बिल्कुल नहीं। ठीक है? अचापल कर समझ रहे हैं, चपलता समझते हैं, इधर उधर चंचलता, तो वैसा नहीं, गंभीरता रहे, व्यर्थ की बात ना करें, भगवत चर्चा में लगाते मन। हम टीका पढ़कर ही रुकेंगे, तो इसलिए आप ऐसा मत सोचिएगा कि अभी खत्म हो गई क्लास। अब भगवान क्षत्रियों के गुणों का को कह रहे हैं। तेज अर्थात तुच्छ व्यक्ति से अभिभूत नहीं होना, मतलब नीच व्यक्ति से हारना नहीं। अब जानते हैं जना, जरासंध जब भगवान कृष्ण से युद्ध करने आता था तो वो सोचता था कि कृष्ण निम्न है, <laughs> कृष्ण तो भगवान है, भगवान कृष्ण तो भगवान है, और अकेले ही भगवान कृष्ण और बलराम जी उसकी पूरी सेना को ध्वस्त कर देते थे। लेकिन और बेइज्जत होता था, कहता अरे इससे मैं कैसे, इससे कैसे हार सकता हूं, अरे तुम पिछली बार हारे थे तो इस बार हारने में क्या शर्मा है, बहुत उसको लज्जित हो रहा था। <coughs> तो फिर अन्य राजा कहते हैं क्या आप सब जंगल वंगल जा रहे हैं तपस्या कर रहे हैं, ब्राह्मणों का काम कर रहे हैं, ये तो सब काल का प्रभाव था कि आप हार गए, फिर से तैयारी करिए आप। फिर वो जाता था, फिर तैयारी करता था, ऐसे करके फिर युद्ध में आता था, फिर बहुत उसको मारते थे। तो खैर ये तो लीला की बात है, <coughs> लेकिन कोई निम्न व्यक्ति है उससे अभिभूत नहीं होना। जैसे कि आपको याद हो कि अर्जुन भी एक बार जब लौट रहे थे ना, भगवान का जब तिरोभाव हो गया था, भगवान चले गए थे अपने धाम में, तो अर्जुन भगवान की रानियों को लेके आ रहे थे, तो कुछ गडरियों से हार गए थे वो, तो उनको आश्चर्य हुआ था ऐसा कैसे हो गया, समझ रहे हैं? लेकिन गडरिये कौन थे वो? वो भगवान कृष्ण ही थे स्वयं। क्षमा का अर्थ है निम्न व्यक्ति पर क्रोध नहीं करना, यद्यपि वह अपमान करे और यद्यपि क्रोध का सामर्थ्य हो भी, यानी किसी विशेष परिस्थिति में वो क्षमा भी कर सकते हैं। जैसे यस, जैसे भगवान कृष्ण, भगवान तो भगवान है लेकिन क्षत्रिय के रूप में कार्य कर रहे हैं। तो भगवान कृष्ण के साला, पहला साला कौन था, नाम बताओ? शिशुपाल। शिशुपाल साला था उनका। <laughs> रुक्मी। तो आप जान रहे हैं कि जब भगवान का पहला विवाह रुक्मणी से हो रहा था, <coughs> खैर ये तो उनके साले ने उनको बहुत बाण चलाए, बहुत युद्ध किया, तो भगवान ने उसकी दाढ़ी मूछ काट दिया था। फिर भगवान मारने ही जा रहे थे, लेकिन फिर बलराम जी ने कहा अरे छोड़िए साला है, कोई बात नहीं, <laughs> ठीक है। तो वहां भगवान ने फिर उसको क्षमा कर दिया, मार सकते थे लेकिन क्षमा कर दिया, ठीक है। धृति अर्थात थकी हुई इंद्रियों और शरीर को सहारा देना ताकि उनमें शक्ति बनी रह सके, यह तीन गुण क्षत्रियों के होते हैं। इसको पूरी तरह से नहीं समझ पा रहा हूं, एक लीला समझ याद आ रही है। आपको पता है ना, वो जब पांडवों को लाक्षागृह में जलाने का प्रयास किया गया था, तो एक, एक उसमें से सुरंग थी, तो सुरंग से निकल जाते हैं, फिर जंगल में चल रहे हो तो सब लोग थक जाते हैं, सभी लोग थक जाते हैं। तो भीम जो है अपनी माँ को और कितने बच्चे, चार लोग, चारों को उठा करके फिर दौड़ना चालू कर देते हैं, तो फिर आगे बढ़ जाते हैं। तो हम एक गुण भीम का यहाँ पे देख रहे हैं कि वह थके होने के बाद भी उनमें शक्ति रहती है कार्य करने की।
ठीक। अब वैश्यों के गुण बताए जा रहे हैं। कौन बनना चाहता है यहाँ पे? बिज़नेस कौन करना चाहते हैं? सब ब्राह्मण बनना चाहते हैं। गुड बॉयज़ शौच का अर्थ है, देखिए शौच सामान्यतः ब्राह्मण के लिए उपयोग हो रहा है, लेकिन यहाँ पे शौच का अर्थ क्या है जरा देखिए। शौच का अर्थ है व्यापार और वाणिज्य में कपट, झूठ और अन्य बुरे गुणों से दूर रहना। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। आजकल देखिए इसका अगर ये हो तो भी जीवन कितना आसान हो जाएगा। आप मानते हैं बात? वैसे महाराज प्रभु जी बहुत जोक करते सार्वभौम प्रभु। पहले था घी, फिर शुद्ध घी, फिर हंड्रेड परसेंट शुद्ध घी। <laughs> That means forty percent भी होता है, थर्टी परसेंट भी होता है, और आप आप किसी पे विश्वास नहीं कर सकते इस समय। मैं इस पर ज्यादा व्याख्या नहीं करना चाहता, लेकिन आप जानते हो किस प्रकार से कपट से। ये नहीं बोला जा रहा है कि आप प्रॉफिट नहीं ले सकते, ये तो कोई मतलब ही नहीं वाणिज्य का। लेकिन ये नहीं कि जैसे आजकल देख रहे हैं ना, दूध की जगह केमिकल मिला देना, यह सब वाणिज्य नहीं है। ठीक है, समझ में आ रहा है शौच का अर्थ? क्लीननेस। अद्रोह का अर्थ है दूसरे को हिंसा करने के लिए तलवार आदि नहीं उठाना। तो अब देखिए, क्या तलवार उठाना क्षत्रिय के लिए दैवी गुण है? है, लेकिन वही चीज वैश्य के लिए नहीं है। क्या ब्राह्मण के लिए है? नहीं है। किसी विशेष परिस्थिति में जैसे द्रोणाचार्य इत्यादि युद्ध करते हैं, लेकिन प्रायः ब्राह्मण कभी युद्ध नहीं करते। ये उनके दो गुण हैं। भगवान अब शूद्रों के गुणों को वर्णन कर रहे हैं। न अति मान्यता, अर्थात स्वयं में पूज्यत्व की भावना की शून्यता। मैं बहुत महान हूं, मैं सब जानता हूं, मुझसे बड़ा कौन है, ये सब भावना है। और अन्य तीन वर्णों के समक्ष नम्रता की भावना जिन्हें वे पूज्य मानता है, मीन्स ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, ये उसका गुण है। तो इस प्रकार से 26 गुणों का वर्णन हुआ। ठीक है, आप दोबारा पढ़ सकते हैं, पढ़ना चाहें। स्वाध्याय किसका गुण था? ब्रह्मचार्य का। तो ब्रह्मचारी लोग दोबारा पढ़ सकते हैं, तो समझ में आ जाएगा आप लोगों को सारी कुछ चीज में। समझ लेना चाहिए कि केवल यही गुण नहीं है। हाँ, एक आप प्रॉब्लम आप देख ही रहे हैं कि जो व्यक्ति इस समय शूद्र गुण का है, ब्राह्मण का को, कोई भी गुण नहीं उसमें, वह है समाज में उच्च पद प्राप्त करना चाहता है। और उनसे ये हम कास्ट की बात नहीं कर रहे हैं, ये ध्यान देना होगा, हम गुणों की बात कर रहे हैं, कास्ट की बात नहीं कर रहे हैं। मांस खाता है, शराब पीता है, ऐसे गलत कार्य करता है और वह सोचता है कि वह समाज का लीडर बन जाए। अब वो तो खैर हमारे इस पे व्याख्या करने से फायदा भी नहीं, क्योंकि कलयुग में चेंज नहीं होने वाला है, लेकिन ये स्थिति कलयुग में है। अंधा यथांधेर उपनीय माना तेपि स्वतंत्रा उरुदाम निबद्ध। खुद वो जीवन के बारे में नहीं जानते हैं और लीडर बनने का प्रयास कर रहे हैं। अब जो भी है, नोट, यदि कोई व्यक्ति प्रकृति के किसी भी गुणों में हो सकता है, परंतु यदि वह वर्ण और आश्रम के नियमों के अनुसार चलता है तो उसके स्वभाव को दैवी कहा जाता है और ऐसा व्यक्ति मुक्ति की ओर उन्मुख होता है। इसको लाल, लाल से क्यों रखा गया है? अगर व्यक्ति शूद्र है, शुद्ध स्वभाव का है, केवल परिचर्या कर सकता है, हाथ पैर के कार्य कर सकता है, तो वह करे, लेकिन नम्र भावना से।
समझ पा रहे हैं? जो व्यक्ति जिन गुणों से आस, गुणों को सबको प्राप्त है, उनको वो भगवान की सेवा में लगाए तो फिर वह मुक्त हो सकता है। भाई अगर मान लो कुछ नहीं कर सकते, मंदिर के झाड़ू कौन नहीं मार सकता? इजंट it? कोई भी सेवा हम कर सकते हैं, और फूल क्यों नहीं उगा सकता कोई? प्रभुपाद ने बताया था ना ग्यारह पचपन में, तो ऐसे कर्म अपने कर्म के करके भगवान की सेवा करके वह मुक्त हो सकता है। डज it make sense? नहीं समझ में आ रहा। यह गुण आश्रम और वर्णों के मुख्य गुण समझे जाने चाहिए। जिन गुणों का वर्णन यहाँ नहीं किया गया है उनको भी यहाँ सम्मिलित कर लेना चाहिए। मतलब अन्यत्र भी हुआ, जैसे कि भागवत में और डिटेल में वर्णन हुआ है ब्रह्मचारी का, उसको वहां पढ़ लेना चाहिए। यहाँ एक एक गुण बताया गया। यह सूची पूर्ण नहीं है। यह दिव्य गुण देह के आरंभ होते समय उस व्यक्ति में प्रकट होते हैं जिसकी शुभ वासना होती है और जो पहले किए गए पुण्य कार्यों के कारण उत्पन्न होती है। यह देह प्राप्त होने पर फलीभूत होती है। ये लाइन समझ में आ रही है? पिछले जन्म में जो अच्छे कार्य किए हैं उसकी वजह से मन में अच्छे संस्कार हैं। अब वो जब मरा तो उसके बाद जब उसने शरीर धारण किया तो पैदा होते ही उसके अंदर वो अच्छे गुण होने लगते। फिर भगवान की व्यवस्था होती है कि उसको और इस प्रकार का संग प्राप्त हो ताकि वो और अच्छे कार्य कर सके। यस नो ये माइंड बंद हो गया अभी। ठीक। पुण्यः पुण्येन कर्मणा भवति पापः पापेन। वह पुण्य कार्यों के द्वारा पुण्य बनता है और पाप कार्यों के द्वारा पापी बनता है। क्लियर है? पहले पाप किए हैं तो अब पापों में बुद्धि लगेगी, पुण्य किए हैं तो फिर पुण्य में बुद्धि लगेगी। लेकिन भगवान के भक्त इस बात को आप जानते हैं कि भगवान के भक्त इसको चेंज कर सकते हैं। उनके संग से, उनकी कृपा से कोई पापी व्यक्ति भी पुण्यात्मा हो सकता है। क्लियर? यह संपद देवताओं की संपद है जो भगवान का आदर करते हैं, क्योंकि इस अवस्था से भक्ति के ज्ञान और भक्ति को प्राप्त करने की संभावना होती है, इसलिए संसार रूपी वृक्ष का उत्कृष्ट फल है। <coughs> प्रभुपाद का तात्पर्य आगे होगा। बस एक बात बोलना चाह रहा हूं उस पर कि आपने दैवीय गुणों का मूल गुण क्या सीखा था, याद आ रहा है? दैवीय गुणों का मूल बात क्या सीखी थी, याद आ रहा है? रूट रूट शास्त्र पर विश्वास, यही बात बोल रहे हैं। जब शास्त्र पर विश्वास होगा तो भगवान का सम्मान करेगा, भगवान की आज्ञा को मानेगा, और फिर वह जब मानेगा तो फिर उसको भगवान का ज्ञान भी होगा और भक्ति प्राप्त करने का अधिकारी होगा। प्रभुपाद जी के तात्पर्य को हम कल सीखेंगे। किसी का कोई प्रश्न है तो मैं देख सकता हूँ। यस प्रभु, माइक माइक दीजिए प्रभु जी को, या चलिए बोलिए फिर मैं रिपीट करूंगा।
हाँ अच्छा प्रश्न कह रहे हैं कि ये, ये गुण क्या व्यक्ति में अपने आप होते हैं या उसको ऑटोमेटिकली, सॉरी, उसको, उसको करना पड़ते हैं। देखिए, <clears throat> आप इसको प्रैक्टिकल जीवन में भी देख सकते हैं कि दो बच्चे पैदा हुए हैं और कुछ भी संस्कार और ना दिया जाए, फिर की फिर या फिर सेम ही संस्कार दिया जाए, फिर भी उनकी प्रवृत्तियों में अलग भेद देखते हैं। ये देखते हैं कि नहीं देखते हैं आप? नहीं, एकदम देखते हैं। तो ये कहां से हो रहा है? एक ही घर में है, एक ही प्रकार खाना खा रहे हैं, माता पिता सेम है, अंतर कहां से आया? कर्म के अनुसार वो कर्म कहां से किया गया है? पहले का किया गया है। क्या ये समझ में आ रहा है? अब हाँ, फिक्स्ड तो समझिए इसको। आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है, इसमें मैं छोटी सी कहानी सुनाता हूं। एक बार एक स्त्री थी और थोड़ा सा, अब ठीक है मैं बताता हूं। तो एक लड़का जो है गौतम ऋषि के पास गया और बोला कि मुझे आप अपना शिष्य स्वीकार कीजिए। तो उन्होंने कहा तुम्हारे पिता का नाम क्या है? तो उसने कहा मुझे नहीं पता। कौन सा गुण देखा था आपने अभी यहाँ पे ब्राह्मण का? सत्य। सत्य, क्लियर। अच्छा, अब अपनी माँ के पास जाता है और फिर वो माँ से पूछता है कि माता मेरे पिता का नाम क्या है? तो माता ने कहा मुझे नहीं पता। तो माता का सिचुएशन आप समझ गए। तो अब बताइए, वह लड़का जाकर के फिर गौतम ऋषि के पास जाते हैं और कहते हैं मेरी माँ को भी पता नहीं है कि मैं किसका बेटा हूं। तो अब बताइए गौतम ऋषि ने क्या बोला? तुम ब्राह्मण हो। और ये बात अब बिल्कुल अभी चौथे श्लोक में देखेंगे, देखेंगे कि तुम बचपन से ही देवी गुणों से संपन्न हो। आप लोग महाभारत थोड़ा तो पढ़े ही होंगे, आपको पता है ना कि जब पांचों पांडव उत्पन्न हुए थे तो ब-, वो सब ऋषि मुनि बोलते हैं कि देवताओं की संतान है और ये सब दैवीय गुणों से संपन्न है। सब जानते हैं इस बात को, पढ़ सकते हैं। तो काफी गुण पिछले जन्म के भी कैरी ओवर होते हैं। और महाराज समझा रहे थे संबंध में कि जो व्यक्ति देवताओं के लोक से आता है उसकी देवताओं में श्रद्धा होती है, पूजा करता है, और जो नरक काट के आया है अभी तो उसका ब-, जो बर्ताव है वो बहुत खराब रहता है। ये आप सुनिएगा, उसको बुरे लोग ही अच्छे लगते हैं। जैसे मैंने एक अपने भाई को बोला कुछ हरे कृष्णा के लिए, अरे छड़ा आ, क्या बातें करने लगे, फिर मैं समझ गया, मैंने कहा ठीक है, दोबारा प्रश्न उसको दोबारा उत्तर नहीं देना। तो नहीं सुनते, कम से कम तुम प्रेम से तो बोलते। अब उतनी तो हम कुछ नहीं कहना चाहते, दादा मैं बिक्री भी नहीं करना चाहते, लेकिन हम देखते हैं इस प्रकार के लोगों की प्रवृत्ति। तो ये <coughs> फिक्स्ड है इन the sense कि देखिए, अगर कोई भगवान की भक्ति करता है तो क्या है वो? यस्यास्ति भक्ति भगवत, सारे गुण आ जाते हैं। और आप जानते हो मृगारी कितना हीन व्यक्ति था और बाद में कितना अच्छा हो गया था। लक्का हीरा प्रोस्टिट्यूट थी और महान वैष्णवी बन गई। तो भक्ति तो किसी को भी उठा सकती है, उसकी बात हम नहीं कर रहे। यहाँ बात आ रही है पूर्व जन्म के कर्मों के अनुसार व्यक्ति जिस प्रकार के <coughs> गुणों को अर्जित करता है वही कैरी ओवर होते चले जाते हैं। ठीक है, और कोई प्रश्न यहाँ पे किसी भक्त का? ओके, यहाँ पे हम इसमें देख लेते हैं क्या है ये। बहुत सारे प्रश्न लग रहे हैं।
ये श्लोक अच्छा भी है। हम लोग 13.8 से 12 में जो गुण है कैसे कर सकते हैं? भक्ति योग भक्ति योग भक्ति योग धन। भक्ति योग से ही सारे गुण आ जाते हैं तो आसान सी बात है। असुर और राक्षस में क्या अंतर है, इसकी व्याख्या कर चुके हैं। अगर हमें अपने मन की नहीं सुननी चाहिए तो फिर किस तरह से हमें डिसीज़न लेने चाहिए? अच्छा प्रश्न है। शास्त्र अनुसार, जैसे मेरा मन कर रहा है, मैगी खाऊँगा मैं, मैगी मैगी मैगी। <laughs> तो मैगी नहीं खाऊँगा। अरे, मैगी से मेरा कोई वो विरोध नहीं है। कह, कहने का मतलब है कि मान लो कोई उसमें ऐसी वस्तु है या इसमें प्याज लहसुन है तो भले ही मुझे प्याज लहसुन पसंद हो, मैं उसको नहीं खाऊँगा। भगवान को भोग अर्पित नहीं है तो मैं नहीं खाऊँगा। तो मन चाहे कितना भी कर रहा हो, उसको नहीं खाएगा। इसलिए शास्त्र के अनुसार चलना चाहिए। और अगर शास्त्र नहीं समझ में आ रहे हैं तो फिर शास्त्र और वैष्णव का आश्रय लेकर समझने का प्रयास करना चाहिए। जैसा कि शूद्र ही बात आत, की बात आती है, हम हैं, हम मान लेते हैं कि ब्राह्मण को कुछ को उच्च, इसको कैसे को उच्च, इसको कैसे देखा जाए? सोल की दृष्टि से देखने पर सब समान हो जाएगा। बहुत अच्छी बात है। देखिए, वर्णाश्रम उन्हीं लोगों के लिए है जो सोल की दृष्टि से नहीं देख पा रहे हैं। तुम ब्राह्मण हो, तुम्हारे लिए कार्य है। जीवात्मा ब्राह्मण नहीं है। तुम क्षत्रिय हो, तुम ऐसे कार्य करो। जब जीव अविद्या में है, तुमको बोल दिया कि तुम आत्मा हो तो केवल आत्मा के क्या कार्य करेगा, समझ नहीं पाएगा। तो वर्णाश्रम एक फ्रेमवर्क है जिसमें हम लोग भक्ति ठीक से कर सकते हैं। हर व्यक्ति का एक साइकोफिजिकल नेचर है, जैसे भी आप यहाँ देख रहे हैं, वह उसके अनुसार कार्य करेगा तो उसके आधार पर वह भक्ति के कार्यों में नियोजित हो सकता है। भले ही जो एक विज्ञ व्यक्ति है, जो ब्रह्म ज्ञानी है, वह तो सभी के उसमें आत्मा ही देखेगा, लेकिन फिर भी शास्त्र क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि उसकी मनोवैज्ञानिक स्थिति इस प्रकार की है। आप कहो ब्राह्मण को बोलो तलवार उठा ले तो नहीं हो पाएगा उससे, और क्षत्रिय को बोलो कि तुम जो है बस अब शांति से बैठकर खाली स्वाध्याय करो, सरल हो जाओ, ऐसा नहीं हो पाएगा। डज it make sense? हर व्यक्ति के संस्कार होते हैं तो उसके अनुसार वो कार्य करता है, तो उसको कैसे, उसको उन संस्कारों को संग जो व्यक्ति आया है उसको कैसे मैनेज किया जाए ताकि वह आगे जाकर के वो मुक्ति के पथ पे आगे बढ़ता रहे। यदि पता नहीं मेरे प्रश्न का उत्तर समझ, आपके प्रश्न का उत्तर हुआ कि नहीं, यही इसका उत्तर होता है। अब यहाँ कह रहे हैं कि Ladli Devi, I am ten years old, मेरे दस साल की हूँ। अच्छा, मेरा प्रश्न है कि राधा रानी कृष्ण से अधिक प्रेम करती हैं या कृष्ण? पता नहीं। आप छोटी हो इसलिए प्रश्न आपने अभी ऐसा किया, बाद में प्रश्न कर सकते हैं। मैं प्रश्न समझ नहीं पा रहा आपका।
सत्व शुद्धि और शोच में अंतर अथवा सामंजस्य। सत्व शुद्धि का अर्थ है हृदय की शुद्धि, जिसके द्वारा व्यक्ति समझता है कि भगवान ही उसकी रक्षा करने वाले हैं। शौच का अर्थ कि हमने यहाँ पे क्या सीखा था? व्यापार में कपटता नहीं करना। तो सत्व शुद्धि किसका गुण था? संन्यासी का। शौच किसका गुण था? वैश्य का। तो सबके अलग अलग गुण हैं, तो अंतर है ही। हमें कैसे पता चलेगा कि हम कौन हैं? हम लोग कृष्ण दास हैं। ना हम विप्रो न च नरपति नापि वैश्यो न शूद्र। श्लोक बताओ आगे क्या है? हाँ वो तो मुझे भी पता है एंड वाला। गोपी भरतुर पद कमलोर दास दासानुदास। ना हम वर्णी ऐसे करके श्लोक है। हम लोग देखिए भले ही वर्णाश्रम में ऑपरेट कर रहे हैं, लेकिन हमारा आइडेंटिफिकेशन, आंतरिक आइडेंटिफिकेशन यही है कि हम कृष्ण के सेवक हैं और हमें कृष्ण की कीर्ति का प्रचार करना है। भक्तों के समाज में ऊंची नीच नहीं है। भले ही भक्तों के समाज में भी कोई व्यक्ति शास्त्र बोलेगा, कोई व्यक्ति सिंपल सर्विसेज करेगा, लेकिन सब्जी काटने वाला भी कृष्ण को उतना ही प्रिय है जो भागवत प्रवचन करने वाला। उसमें आप अंतर नहीं देख सकते। आप मंदिर में झाड़ू मार रहे हैं तो वह भी अगर नम्रता से कर रहे हैं तो कृष्ण को वही प्रिय है। ये बात समझ रहे हैं? भगवान की सेवा में कोई ऊंच नीच नहीं है। हमारा मनोभावना ठीक है तो कृष्ण को वह प्रिय लगता है। आपने बताया कि अगर भक्त संकल्प कर ले तो भी कोई भक्त बन सकता है। ये बात प्योर डिवोटीज के लिए ही है। जैसे नारद मुनि या नॉर्मली कोई 16 राउंड से चार नियम का पालन कर रहा है, उसके लिए भी ये पॉसिबल है। ये बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है, बिल्कुल है। और ये मैं अपनी शक्ति से नहीं बोल रहा हूं, श्रील प्रभुपाद जी कहते हैं जो व्यक्ति सोलह माला जप कर रहा है और चार नियमों का पालन कर रहा है, वो कहीं भी प्रचार करेगा तो सफल होगा। ये ये शक्ति हमारे पास हमारी तरफ से नहीं आ रही है, ये भगवान की तरफ से आ रही है। और ये हरि भक्ति विलास में लिखा है कि जो व्यक्ति वैष्णव मंत्रों का जप करता है, <coughs> आप लोगों को विश्वास होगा कि नहीं, वो जहाँ देखता है वो व्यक्ति पवित्र हो जाता है। जो देखता है वो पवित्र हो जाता है, और किसी के प्रति अनुग्रह करे तो फिर कहना ही क्या। श्रील प्रभुपाद जी के एग्जैक्ट स्टेटमेंट है कि अगर कृष्ण भावना के भक्त, पूरी दुनिया की बात नहीं कर रहे, कृष्ण भावना के भक्त सोलह माला का जप करें और चार नियम का पालन करें तो यह प्रचार अपने आप फैलेगा। और हम लोग अच्छे से अजमेर में एक भक्ति घर में प्रसाद पा रहे थे, प्रभुपाद एकदम स्पष्ट बोल रहे थे उस लेक्चर में, सोलह माला का जप, चार नियमों का पालन, यही तुम्हारा ब्रह्मणत्व है। बारह साल, ये भी आप सुने हैं, बारह साल प्रभुपाद बोल रहे हैं कि अगर कोई नियमित रूप से हर, ये नहीं कि बारह साल का प्रीचिंग करो, ये नहीं बोल रहा हूं, लेकिन एक प्रभुपाद का स्टेटमेंट अलग है कि अगर आप बारह साल नियमित रूप से हरे कृष्ण मंत्र का जप करें, कितना करना है मरारी?
ट्वेल्व ईयर्स ना? और कितने माला करना है रोज? सिक्सटीन राउंड्स। और चार नियम का पालन करें तो आप जो कुछ भी बोलेंगे वो परफेक्ट होगा। ये सब प्रभुपाद जी के स्टेटमेंट्स हैं इस प्रकार के। तो इसलिए आवश्यक है कि व्यक्ति अगर इस प्रकार से भक्ति कर रहा है तो उसकी कृपा से भी लोग भक्त बनेंगे। मेरे गुरु महाराज संबंध में बोल रहे थे, एकदम न्यू डिवोटी भी है, एकदम न्यू डिवोटी, और उसने किसी को किताब दी तो उसने दस रुपए उसको दिए। शानू प्रभु, आपने कभी किताब वितरण किया है? हाँ। कौन सी किताब करी है आपने? गीता करा, भागवत गीता। तो जब किसी व्यक्ति ने आपको सत्तर अस्सी जो सौ रुपए दिए, आपको कैसा लगा? बहुत दुख लगा ना आपको, किसने गीता ले ली? <laughs> मैं मजाक कर रहा हूं। कैसा लगा आपको? अच्छा है, अच्छा अच्छा लगा ना? अच्छा, सभी लोग किए हो ना गीता वितरण? आप भक्ति कर रहे हो, एक माला एक नाम करने वाला भी डिवोटी होता है, आप जानते हो। आपने गीता दिया, उसने सौ रुपए दिए, जो, जो भी पैसे दिए, आपको खुशी हुई? वहीं से उसने वैष्णव सेवा कर दी, वो निश्चित भक्त बनेगा। मुझे एक भक्त ने बताया, मैं चकित हो गया। हम लोग हम लोग लखनऊ कब गए थे लास्ट टाइम पार्थ, याद है? बहुत टाइम हो गया, पांच साल। आज मुझे फिर से बात हुआ तो बता रहे थे प्रभु जी उस दिन आपने उस पांच साल पहले उनको बोला मैंने, अरे घर में टीवी हो सकता है, भागवत नहीं हो सकती है? तो उन्हें भागवत खरीद दिया। बोल रहे हम रोज नियम से दस पेज प्रभुपाद की भागवत पढ़ते हैं। कितना सुंदर है देखिए, जिसको कुछ भी आइडिया नहीं हो, रोज प्रभु जी माता जी दस पेज भागवत का पढ़ रहे हैं। कितने गृहस्थ पढ़ रहे हैं जरा, गृहस्थ मतलब सामान्य ग्रह में लोग कहाँ पढ़ रहे हैं? तो ऐसा नहीं है कि हम कृपा नहीं कर सकते। आप कहेंगे प्रभु जी आप इतनी बड़ी बातें बोल रहे हैं, आप कृपा करोगे, हम कोई कृपा नहीं कर रहे, कनेक्शन ऊपर से जोड़ा है हमारा, <clears throat> परंपरा की कृपा। ठीक है, तो सोलह माला जप करें, चार नियमों का पालन करें तो निश्चित रूप से भक्त बनेंगे लोग। <coughs> लेकिन ये नहीं कि अब बस प्रभु जी संकल्प करेंगे और हम कुछ नहीं करेंगे, ये भी नहीं है। हम लोगों को जो जो अन्य भक्त है वो संकल्प कर रहे हैं और हमें भी कुछ, हमारा भी संकल्प होना चाहिए, हमें भी भक्ति करनी चाहिए। ठीक है, ज्यादा प्रेम करना है या क्या, रा, राधा रानी को ज्यादा प्रेम करना है या कृष्ण को ज्यादा करना है? ये प्रश्न बहुत अच्छा है, प्रश्न बहुत अच्छा है, लेकिन बहुत गंभीर उत्तर है इसका। श्रील भक्ति सिद्धांत ठाकुर जी कहते हैं, we want Radha दास्यम, हम श्रीमती राधा रानी के दासत्व को प्राप्त करना चाहते हैं। वैसे अंतर नहीं है कि श्रीमती राधा रानी कृष्ण की सेविका हैं, लेकिन उनकी जो अच्छा प्रश्न है, बहुत सारी, इतना बच्चा, छोटा, छोटा बच्चा इतने बड़ा प्रश्न कैसे करेगा। इन प्रभुपाद जी कहते हैं कि कृष्ण को अप्रोच करना कठिन होगा, लेकिन श्रीमती राधा रानी बहुत कृपालु हैं, तो उनके द्वारा हम कृष्ण को अप्रोच कर सकते हैं। और श्रीमती राधा रानी कहती हैं, कृष्ण देखो कितना अच्छा डिवोटी है, मुझसे भी अच्छा डिवोटी है, तो उसे स्वीकार करो। चलिए एक अलग पॉइंट है, इसको वहां अभी और नहीं चर्चा कर रहे। क्या आगे है? कृष्ण भावना की जय हो, thank you. अच्छा आगे क्या है? और कोई प्रश्न नहीं है क्या? यूट्यूब पे आपने देखा कोई प्रश्न नहीं है? ठीक है, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद सभी लोग। सुबह जो लोग आते हैं सुबह लोग जप में आइएगा। हाँ, यहाँ रुकते हैं। श्रीमद् भागवत, सॉरी, श्रीमद् भगवत गीता की जय, श्रील प्रभुपाद की जय।